Hi guys and welcome back to the channel DeepakYadavEducation. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 25th of November 2021. तो गाइस आज है तारीख 25 नवंबर 2021 और है थर्सडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है DeepakYadavEducation. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। नाउ ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोग को मैप में जाकर देखना है राजमहल हिल्स को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि यूपीएससी प्रीवियस ईयर साल 2006 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं। क्वेश्चन क्या था, who was the chief justice of India when public interest litigation was introduced to the Indian judicial system. देखो जो भारत का जुडिशियल सिस्टम है, यहाँ पर हम लोगों ने एक टाइम पर पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन को इंट्रोड्यूस किया था, पीआईएल को लेकर आए थे। तो जब पीआईएल को लेकर आए तो उस समय पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन हुआ करते थे, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। नीचे ऑप्शन दिए गए हैं A M Hidayatullah, B A M Ahmadi, C A S Anand या फिर डी पी एन भगवती। तो सही आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में देना। बहुत सारे लोगों को पता होगा, डायरेक्टली इसका आंसर टाइप कर दो। बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा तो सर्च करना, बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन और भी आप लोगों को जानने को मिलने वाली है। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है मैंने आप लोगों को नीचे प्रोवाइड करवा दिया है, प्लस टेलीग्राम पर भी प्रोवाइड करवा दिया है, वहां से जाकर आप लोग इसको एक बार चेकआउट कर सकते हो। तो चलो शुरुआत करते हैं। यह है आज का सबसे पहला आर्टिकल और बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, खासकर जीएस पेपर 3 के अंदर बहुत सारे टॉपिक्स दे रखे हैं। उसके अंदर एक फूड सिक्योरिटी का टॉपिक है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का टॉपिक है। इन सारे टॉपिक के पॉइंट ऑफ व्यू से ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट होता हुआ नजर आएगा। अब क्या चर्चा की गई है, जो हमारी केंद्र सरकार है उन्होंने एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट किया है। पहले तो आपको समझना होगा, वेडनेसडे में मीटिंग चल रही थी और उस मीटिंग के दौरान काफ़ी सारे अनाउंसमेंट किए गए। उसमें से एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट ये है कि जो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना है इसको एक्सटेंड कर दिया गया है। अब देखो आपको पता होगा ये जो योजना है जिसका मैंने अभी आपके सामने एक नाम लिया है, ये इस योजना को साल 2020 के अंदर कोरोना वायरस के टाइम पर काफ़ी हद तक नाम मिला। अब ये नाम क्यों मिला? क्योंकि इस योजना के अंदर क्या किया गया, गरीब लोगों को जो फ्री में काफ़ी सारा अनाज प्रोवाइड किया गया था। आपको मालूम होगा पाँच किलो गेहूँ या पाँच किलो चावल ये प्रोवाइड करवाए गए थे बिल्कुल फ्री में, हर महीने यहाँ पर यह अनाज मिल रहा था। और क्या हुआ, इस योजना को लगातार एक्सटेंड करते हुए हम लोग चले गए। हम लोगों ने नवंबर तक एक्सटेंड किया, फिर उसके बाद यहाँ पर इस साल पूरे साल कवर हुआ है ये पूरी योजना। उसके बाद अब की बार नवंबर तक इसको बढ़ा दिया गया था। नाउ अब फाइनली फिर से इस योजना को एक्सटेंड कर दिया गया है। अब की बार यहाँ पर मार्च 2022 तक ये योजना वर्क करने वाली है, ये आप लोग को ध्यान रखना है। ये एक छोटी सी और एक इंपॉर्टेंट सी अनाउंसमेंट है जो कि आने वाले टाइम पर काफ़ी चर्चा में रहने वाली है। तो ये अनाउंसमेंट आई, देन उसके बाद क्या हुआ, जो हमारे यूनियन कैबिनेट है इन्होंने यहाँ पर एक फॉर्मल अप्रूवल भी दे दिया है कि जो फार्म लॉस को रिपील करा था हमारी सरकार ने, मतलब कि रिपील करने के लिए हमारे प्राइम मिनिस्टर ने अनाउंसमेंट कर दिया है, अब उनको अच्छे से रिपील कर दिया जाएगा जब हमारा विंटर सेशन स्टार्ट होगा। लगभग ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर से विंटर सेशन स्टार्ट है और तब यहाँ पर जो फार्म लॉज है उनके ऊपर भी एक स्टेप उठाया जाएगा। लेकिन फार्म लॉज की बात कुछ खास नहीं है, यहाँ पर जो खास है वो हमारा प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के बारे में खास है। यह आप लोगों को पता चल गया कि क्या हुआ एग्जैक्टली। अब देखो एक इंपॉर्टेंट चीज़ आप लोगों को ध्यान रखनी है। पहली बात तो एक और स्टेटमेंट निकल कर आता है इस पिक्चर के अंदर क्या बोला है, जो अनुराग ठाकुर हैं इंफॉर्मेशन और ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर, इनका कहना यह है कि देखो आज के टाइम पर जो हमारी इकॉनमी है वो वापस से ट्रैक पर आ रही है, इकॉनमी लगातार ग्रो होती हुई नजर आ रही है। इन सब चीज़ों को देखते हुए जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं वो चाहते हैं कि जो पुअर फैमिलीज है, जो गरीब लोग हैं, जो कि काफ़ी हद तक प्रॉब्लम फेस करते हुए यहाँ कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के दौरान, उनको थोड़ा सा और हेल्प मिल जाए और आने वाले चार महीनों में फिर से उनको क्या किया जाएगा, ये फूड ग्रेन्स प्रोवाइड करवाए जाएंगे। जो ये प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना स्कीम है, ये योजना है बेसिकली, इस योजना को आगे चार महीने के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। अब आने वाले टाइम पर और कुछ महीनों तक फ्री में यह अनाज मिलेगा। अब मैं आपको बताता हूँ इस स्कीम के बारे में थोड़ी और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को। तो यहाँ पर क्या है, जो P M G K A Y है, ये क्या करता है, लगभग यहाँ पर ये 80 करोड़ राशन कार्ड होल्डर्स को अनाज प्रोवाइड करवाता है। और लगभग अनाज क्या है, पाँच किलो राइस है या फिर पाँच किलो यहाँ पर वीट है या फिर पाँच किलो चावल या गेहूँ है, जो कि यहाँ पर लोगों को प्रोवाइड किया जा रहा है हर महीने बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। ठीक है, ये बिल्कुल अलग है उससे जो कि आपको सब्सिडाइज पर मिल रहा है। मतलब कि देखो आपको कुछ राशन मिलता है, उसके बदले में आप थोड़ा सा पेमेंट करते हो, बहुत थोड़ा सा अमाउंट देते हो सरकार को, उसके बदले में आपको राशन मिलता है, तो वो तो मिल ही रहा है, लेकिन उसके अलावा ये कुछ और राशन मिल रहा है, कुछ और फूड ग्रेन्स मिल रहे हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट इस योजना के अंडर में, ये आप लोग को ध्यान रखना है। अब ये जितनी भी चीज़ें मैंने बताई हैं, ये सारे राशन सिस्टम, जो फूड ग्रेन्स के बारे में जितनी भी चीज़ें बताई हैं, ये सब चीज़ें एक एक्ट के अंदर कवर की जाती हैं, उसका नाम है नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013। तो यहाँ पर इस एक्ट को पढ़ना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। पहली बात तो आई होप आपको ये जितना भी करंट इशू है ये सब कुछ क्लियर हो चुका है कि किस योजना को कब तक बढ़ाया गया, उस योजना के अंदर क्या होता है, ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अब बात करते हैं जिस एक्ट के अंदर ये सारी चीज़ें कवर की गई हैं, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013।
13। तो यहाँ पर मैंने इसके रिगार्डिंग आपको नोट्स प्रोवाइड करवा दिया है, नीचे की साइड आप लोग को ये नज़र आ रहा होगा। और जैसे मैं बता चुका हूँ आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट हो चुका है। और ये जो N F S A 2013 है, इसको 2013 में ही नोटिफाई किया गया था। इसका मेन मकसद क्या है? इसका मेन मकसद है कि जो भी यहाँ पर लोग हैं, जो भी ह्यूमन बींग्स हैं, उन लोगों को क्या किया जा सके, एक फूड और न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी दी जा, दी जा सके, मतलब कि उनको एक अच्छा खाना प्रोवाइड किया जा सके और साथ ही साथ उनको एक न्यूट्रिशनल वैल्यू प्रोवाइड करवाया जा सके। तो ये मेन मकसद रखा जाता है इस एक्ट के अंदर, ये आपको ध्यान रखना है। अब इसमें होगा क्या, एक adequate quantity of quality food provide किया जाएगा। देखना मैं आपको दो तीन वर्ड बता रहा हूँ, इसके बारे में ध्यान रखना। एक क्वालिटी फूड अच्छी क्वांटिटी में प्लस एक अफोर्डेबल प्राइस पर, इन तीन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। इन तीन चीज़ों के ऊपर फोकस करता है नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट कि एक अच्छी क्वांटिटी में, एक अच्छी मात्रा में खाना को दिया जाए, एक अच्छी क्वालिटी का खाना हो, प्लस क्या हो, वो अफोर्डेबल हो कि लोग उसको खरीद पाएँ। तो ये मेन मकसद रहता है एन एफ एस ए के अंडर में। और ये जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट है, ये आज के टाइम पर भारत की जो रूरल पॉपुलेशन है उसको 75% तक कवर करता है। मतलब जो गाँव की जनसंख्या है वो 75% तक इस एक्ट के अंदर कवर की जाती है। और जो अर्बन पॉपुलेशन जो शहर वाली है वो लगभग 50% तक कवर की जाती है। और ये सब पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के अंदर कवर किया जाता है। पीडीएस सिस्टम क्या होता है आपको मालूम होगा। पीडीएस सिस्टम के अंदर जो हमारी सरकार होती है वो हमारे किसान भाइयों से अनाज को खरीदती है मिनिमम सपोर्ट प्राइस पर, और वो फिर अनाज आपको और कम दामों पे प्रोवाइड किया जाता है, जो कि राशन कार्ड दुकानों पर सॉरी राशन वाली जो दुकान है उन पर मिलता है। आपके पास एक राशन कार्ड होता है, उसकी मदद से आप वो राशन को ले पाते हो बहुत ही ज़्यादा मिनिमम अमाउंट में, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये चीज़ें हो गई। उसके बाद अगर हम बात करें ओवरऑल पॉपुलेशन की, तो भारत की जितनी टोटल पॉपुलेशन है उसके अंदर से जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट है ये लगभग एट सिक्सटी सेवन परसेंट लोगों को कवर करता हुआ नजर आता है। एलिजिबल कौन कौन है, देखो लगभग हर एक व्यक्ति को यहाँ पर कवर किया ही जाता है। ज़्यादातर मेन फोकस रखा जाता है कि ऑलमोस्ट ऑल जो पुअर फैमिलीज हैं उनको यहाँ पर कवर किया जा सके। उसके बाद क्या प्रोविजंस होते हैं, तो इसके अंदर आपको पाँच किलो अनाज मिलता है, पाँच किलो पर पर्सन पर मंथ, मतलब हर एक व्यक्ति को हर महीने पाँच किलो यहाँ पर फूड ग्रेन्स प्रोवाइड किया जाता है और बहुत ज़्यादा सस्ते दामों में तीन रुपये किलो, दो रुपये किलो, एक रुपये किलो करके यहाँ पर इतने दाम में ये फूड ग्रेन्स प्रोवाइड करवाए जाते हैं। ओके, ये आपको ध्यान रखना है। फिर उसके बाद बहुत सारी जो प्रेग्नेंट वुमेन्स हो गई या फिर लैक्टेटिंग मदर्स हो गई, लैक्टेटिंग मदर्स मतलब जो माएँ अपने बच्चों को अभी भी अभी दूध पिला रही हैं, ठीक है, तो यहाँ पर इनको भी काफ़ी हद तक बेनिफिट्स प्रोवाइड करवाने की चर्चा की जाती है। इस एक्ट के अंदर में लगभग छः हज़ार रुपये का इनको बेनिफिट दिया जाता है। उसके बाद जो मील्स होते हैं बच्चों के लिए वो भी प्रोवाइड किए जाते हैं इस एक्ट के अंदर। आपको मालूम होगा मिड डे मील्स प्रोग्राम चलाए जाते हैं, जो चौदह साल के बच्चे हैं उनको खाना प्रोवाइड किया जाता है इसी एक्ट के अंदर में। और अगर ये चीज़ें किसी को नहीं मिलती हैं तो उसको एक अलाउंस कुछ यहाँ पर अमाउंट प्रोवाइड करवा दिया जाता है ताकि हम लोग उन चीज़ों से भी सिक्योर हो सकें। उसके बाद इस एक्ट के अंदर में एक फ़ायदा और है, एक फ़ायदा यह है कि आपको कोई भी परेशानी है तो आप कहाँ पर इन्फॉर्म करोगे, तो उसके लिए ग्रीवेंस रिड्रेसल मैकेनिज्म रखा जाता है, इसको सेटअप किया जाता है। हर एक डिस्ट्रिक्ट लेवल और स्टेट लेवल पर होता है। कोई भी प्रॉब्लम हो तो यहाँ पर आप अपनी प्रॉब्लम को बता सकते हो। आई होप आपको ये अच्छे से क्लियर हो चुका है। इसके अंदर एक एक्ट था वो मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। आर्टिकल का करंट इशू क्या है ये आपको समझ में आ चुका है। ओवरऑल इस आर्टिकल को हमने हर तरह से हिट कर लिया है। आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल पर। नेक्स्ट आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। देखो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे के बारे में चर्चा की गई है। इस नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे जो पाँच वाला है, अभी इसका कुछ डेटा जो कि वेडनेसडे में रिलीज़ किया गया, मतलब कल के दिन रिलीज़ किया गया, और हमें क्या पता चलता है कि भारत के अंदर जो टोटल फर्टिलिटी रेट है वो गिरकर 2.0 तक पहुंच चुका है। नाउ क्वेश्चन ये है टोटल फर्टिलिटी रेट क्या होता है, इसका मतलब एक माँ कितने बच्चों को जन्म दे रही है, ठीक है, बर्थ ऑफ बेबी यहाँ पर पर वुमेन आप कह सकते हो। तो जो टोटल फर्टिलिटी रेट है वो 2.0 का हम लोग देख पाएंगे। और ये बेसिकली जो 2.0 है ये इंडिकेट करता है एक रिप्लेसमेंट लेवल को, मतलब ये बताता यह है कि भारत के अंदर जो पॉपुलेशन है वो स्टेबलाइज कंडीशन में चल रही है, पॉपुलेशन ग्रोथ नहीं देखने को मिलेगी। रिप्लेसमेंट लेवल का एक सिंपल सा मतलब यही है कि यहाँ पर क्या होता है, पॉपुलेशन स्टेबलाइज कंडीशन में चल रही है, पॉपुलेशन की ग्रोथ नहीं हो रही है। तो इंडिया के अंदर यही सिनेरियो हम लोग को देखने को मिल रहा है। लेकिन ये जो सर्वे है ये और भी चीज़ें बताता है। पहली चीज़ ये बताता है कि देखो भारत के अंदर जो इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज हैं वो बढ़ चुकी हैं। मतलब कि आप देख पाओगे पहले क्या होता था, घरों में बहुत सारी डिलीवरीज हो जाती थी, बच्चों का जन्म होता था, लेकिन अब क्या है हॉस्पिटल्स के अंदर, इंस्टीट्यूशंस के अंदर जो डिलीवरीज हैं वो काफ़ी हद तक इंक्रीज़ हुई हैं। ये एक बहुत बड़ा फ़ायदा देखने को मिला है। लेकिन दूसरी चीज़ हम लोगों ने ये भी देखी है, जो चाइल्ड न्यूट्रिशन है वो बच्चों को अच्छे से नहीं मिला है। मतलब कि देखो बच्चा पैदा हुआ, बच्चा बड़ा हुआ, जो पाँच साल से अंदर अंदर की कैटेगरी के बच्चे हैं वो ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं आज के टाइम पर। देख पाओगे जो पाँच साल से अंदर की कैटेगरी में बच्चे हैं कुछ स्टंटेड हैं, कुछ वेस्टेड हैं। स्टंटेड मतलब क्या है कि उनकी जो हाइट है ना वो बहुत कम है अकॉर्डिंग टू their age, उनकी एज के हिसाब से हाइट बहुत कम है। क्यों? उनको एक अच्छा खाना नहीं मिला, एक न्यूट्रिशनल वैल्यू जो उनके बॉडी के अंदर जानी चाहिए थी, प्रोटीन की मात्रा अच्छी खासी जानी चाहिए थी, ठीक है, गुड फैट्स जाने चाहिए थे, और यहाँ पर और भी चीज़ें जैसे कि कार्ब्स जाने चाहिए थे, लेकिन वो एक अच्छे मात्रा में ये चीज़ें नहीं पहुँची हैं बॉडी के अंदर। एक न्यूट्रिशन वैल्यू बॉडी को नहीं मिला है, उसकी वजह से बॉडी की ग्रोथ नहीं हुई है, ठीक है। तो इस प्रकार के इंडिकेटर्स देखने को मिला है। हुआ क्या है, देखो जो चाइल्ड स्टंटेड है या चाइल्ड वेस्टिंग की कंडीशन है ये अभी भी बहुत बेकार है। देखो पहले तो बेकार थी ही, अभी इंप्रूव जो हुई है वो बहुत थोड़ी सी इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। हालांकि हम एक्सपेक्टेशन ये कर रहे थे कि अब यहाँ पर हम लोग इन कंडीशन को काफ़ी हद तक सुधार पाएंगे, लेकिन ऐसा अभी तक नहीं हुआ है। ऐसा यहाँ पर नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे ये बता रहा है। आई होप आपको अच्छे से क्लियर हो चुकी हैं चीज़ें जितनी भी मैंने आप लोग को बताई हैं। प्लस उसके बाद इंडिया आज के टाइम पर ऑफिशियली टोटल फर्टिलिटी रेट को हिट कर चुका है और इंडिया ऑफिशियली जो T F R two point zero पर है ये आप लोग को ध्यान रखना है। मतलब टोटल फर्टिलिटी रेशियो, मतलब कि आज के टाइम पर एक महिला लगभग 2.0 बच्चों को जन्म दे रही है, ठीक है। और ये जो टोटल फर्टिलिटी रेट है ये पहले के कंपैरिजन में अब लगातार कम हुआ है, मतलब आप कह सकते हो लगातार पॉपुलेशन हमारी कम होती हुई नजर आई है, ये आप लोग को ध्यान में रखना है। अब क्या हुआ ना कि देखो जो टोटल फर्टिलिटी रेट है इसको लेकर दो महीने पहले एक और बहुत अच्छी रिपोर्ट पब्लिश हुई थी और उस रिपोर्ट का जो डेटा है मैंने आप लोगों के साथ ऑलरेडी शेयर किया था, तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ।
टेलीग्राम पर मैं ऑलरेडी शेयर कर चुका हूँ। मैं आप लोगों को ही बता देता हूँ, आज भी थोड़ा आपको और ज़्यादा एडिशनल वैल्यूज़ मिल जाएंगी और अपने नोट्स में आप कुछ एडिशनल कॉन्टेंट को ऐड कर सकते हो। देखो यहाँ पर, अच्छा ये तो हम लोग वापस से नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट पर आ गए, यहाँ पे आते हैं, ठीक है। आर्टिकल इंडियन सोसाइटी के पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है, मैंने आप लोगों को बताया था। और अभी यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये जो आर्टिकल है इसके अंदर मैंने आपको कुछ एडिशनल वैल्यूज़ के अंदर ये बताया है कि जो इंडिया का टोटल फर्टिलिटी रेट है ये लगातार कम हो रहा है। ऐसी बहुत सारी रिपोर्ट्स लगातार पब्लिश हुई हैं। एक टाइम पर फर्टिलिटी रेट काफ़ी ज़्यादा हुआ करता था, 2016, 13 लगातार आप कह सकते हो लगातार कम होता हुआ आ रहा है ये फर्टिलिटी रेट। और आज के टाइम पर आप कह सकते हो कि यहाँ पर थोड़ा बहुत मतलब जो रिप्लेसमेंट लेवल है उसको एक तरीके से मेंटेन कर चुका है। रिप्लेसमेंट लेवल का मैंने आपको मतलब बता ही दिया है। इसका मतलब यह है कि हमारी जो पॉपुलेशन है वो आज के टाइम पर स्टेबलाइज कंडीशन के अंदर है और ज़्यादा ग्रोथ हम लोगों को अपनी पॉपुलेशन के अंदर देखने को मिलेगी नहीं। 1971 के टाइम पर जो एक तरीके से ये टोटल फर्टिलिटी रेट था 4.1 और भी ज़्यादा हुआ करता था, मतलब बहुत सारे एरियाज़ में 5.4 भी हुआ करता था। आप, आप कह सकते हो कितनी तेज़ी से ये घटा है। पॉपुलेशन काफ़ी तेज़ी से कम हुई है ये देखने को मिला। लेकिन अभी भी बहुत सारे गाँव के एरियाज़ हैं, कहाँ पर तमिलनाडु के अंदर, सॉरी बहुत सारे गांव के एरियाज है बिहार के अंदर आप देख पाओगे अभी भी वहाँ पर फर्टिलिटी रेट काफ़ी ज़्यादा है। लेकिन बहुत सारे शहर वाले एरिया हैं जहाँ पर फर्टिलिटी रेट बहुत ज़्यादा कम हो चुका है। इनफैक्ट बहुत सारे स्टेट तो ऐसे हैं जहाँ पर फर्टिलिटी रेट 1.1 के आसपास पहुँचा है, मतलब कि बिल्कुल डाउन हो चुका है वहाँ पर। इसके पीछे का रीज़न क्या है? रीज़न क्या है कि हमारा टोटल फर्टिलिटी रेट कम हो रहा है। इसका पहला रीज़न है हायर एजुकेशन। लोग ज़्यादा पढ़ रहे हैं आज के टाइम पर, लोग ज़्यादा एजुकेटेड हो चुके हैं। बहुत सारी जो वुमेंस हैं वो फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो चुकी हैं। तो क्या होता है अब जैसे जैसे कि देखो यहाँ पर लोग ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, उन्हें पता है यहाँ पर अपने, आ, अपने इनकम के हिसाब से उन्होंने बच्चे पैदा करने हैं, ठीक है। और बहुत सारे लोग आज के टाइम पर थिंकिंग ये है कि हम लोग यहाँ पर बच्चे नहीं पैदा करने, ऐसे ही घूमने चल रहे हैं, ठीक है। तो ये हम लोग को चीज़ें देखने को मिलती हैं। अब क्या है कि आज के टाइम पर क्या हुआ, मैरिजेस बहुत लेट हो रही हैं, शादियाँ बहुत लेट हो रही हैं, इस-, इसकी वजह से टोटल फर्टिलिटी रेट कम हो रहा है। प्लस फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट जो वुमेन है ये काफ़ी हद तक बढ़ चुकी हैं। प्लस उसके बाद लोग ज़्यादा एजुकेटेड हो चुके हैं, जिसकी वजह से लगातार ये फर्टिलिटी रेट कम हुआ है। इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल था। आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल पर। नाउ सेम पेज पर ही एक छोटा सा आर्टिकल और है। यहाँ पर कुछ ऐसा एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन दो चार बातें आपको ध्यान रखना ज़रूरी हो जाता है। जो लोकल मिलिटेंट्स हैं वो काफ़ी हद तक मारे गए हैं कश्मीर वैली के अंदर, ठीक है। जो ज़्यादातर मिलिटेंट्स आपको देखने को मिलेंगे तो वो साल 2020 के अंदर ही मारे गए, साल 2021 के अंदर ही मारे गए। तो अपने आप में आप देख पाओगे ये एक बड़ा अचीवमेंट देखने को मिलेगा, हमारे जवानों ने करके दिखाया है। अगर हम बात करें, अ, कुछ डेटा हमारे पास आया है, साल 2021 के अंदर क्या हुआ था, लगभग 97 जो टेररिस्ट हैं इनको नया नया रिक्रूट किया गया। फिर उसके बाद साल 2020 के अंदर लगभग 178 पर्सन ने टेररिस्ट को, टेरर रैंक को ज्वाइन किया था, आतंकवाद को ज्वाइन किया था। फिर अब की बार जो नवंबर है, तेईस नवंबर 2021 तक बात करें तो लगभग 148 मिलिटेंट्स हैं जिनको मारा गया है और अपने आप में एक बहुत बड़ा डेटा है, इसके बारे में ध्यान रखना है। इन 148 मिलिटेंट्स में से 127 तो लोकल थे और 21 फॉरेनर थे। उसके बाद यहाँ पर बोला गया लगभग टोटल 195 जो मिलिटेंट्स हैं इनको साल 2020 के अंदर ही मारा गया था। लगातार मिलिटेंट्स को कश्मीर वैली के अंदर मारा जा रहा है, तो आप लोग यहाँ पर ये देखने को मिलेगा, ठीक है। जो सिक्योरिटी पर्सनल है यहाँ पर इन्होंने ये सब कुछ काम करके दिखाया है। क्या हुआ, अभी वेडनेसडे के अंदर भी बहुत सारे जो मिलिटेंट्स हैं उनको मारा गया था, तो उसी के बारे में एक छोटा सा डेटा है। यहाँ पर कुछ ऐसा एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इसके बारे में एक छोटा सा आप लोग आइडिया ही रख सकते हो। आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, खासकर इंटरनेशनल रिलेशंस के पर्सपेक्टिव से। क्या हुआ है, चाइना आज के टाइम पर आंख गड़ा कर बैठा है अफगानिस्तान के लिथियम रिजर्व्स के ऊपर। चाइना आज के टाइम पर पूरी तरह से फोकस कर रहा है कि अफगानिस्तान के अंदर एंट्री मिल जाए। और आपको मालूम होगा एक रिपोर्ट मैंने डिस्कस करी थी आप लोगों के साथ में, जहां पर चाइना का जो इंटरेस्ट है अफगानिस्तान के अंदर उसके बारे में डिस्कशन किया गया था कि आज के टाइम पर चाइना के आखिरकार क्या-क्या इंटरेस्ट है, क्यों यहाँ पर चाइना इतनी दिलचस्पी रख रहा है अफगानिस्तान के अंदर। सबसे पहली चीज़ यहाँ पर क्या है, अफगानिस्तान के अंदर लिथियम के भंडार बहुत सारे हैं और चाइना आज के टाइम पर लिथियम का यूज़ बहुत करता है। तो चाइना के बहुत सारे ऑफिशियल्स पहुंच चुके हैं अफगानिस्तान के अंदर, स्पेशल वीज़ा पे बहुत सारे लोग जा चुके हैं और तालिबान ने इसको एक तरीके से इजाज़त भी दे चुकी है। अब यहाँ पर क्या हुआ है कि जो लिथियम के डिपॉजिट है अफगानिस्तान के अंदर उसकी खोज की जा रही है। अब जैसे यहाँ पर चीज़ें हमारे पास सामने आती हैं तो जो चाइनीज़ कंपनीज़ हैं वो क्या करेंगी, वो यहाँ पर माइनिंग करने वाली हैं। डेफिनेटली यहाँ पर खुदाई करके इन सब चीज़ों को निकाला जाएगा, क्योंकि अफगानिस्तान के अंदर एक प्लस पॉइंट यह है कि बहुत सारे मिनरल्स देखने को मिलेंगे, बहुत सारे रिसोर्सेज यहाँ पर देखने को मिलेंगे। लेकिन दिक्कत यह है कि उनको एक्सट्रैक्ट करना आया नहीं, अभी तक उनको एक्सट्रैक्ट किया नहीं उन्होंने। क्यों? क्योंकि अफगानिस्तान के अंदर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी काफ़ी हद तक देखने को मिली है, पॉलिटिकल क्राइसिस लगातार बढ़ते हुए नजर आए, फिर उसका तालिबान का यहाँ पर कंसर्न बढ़ता हुआ नजर आया। नाउ अब फाइनली यहाँ पर चाइना पहुँच चुका है अफगानिस्तान के अंदर एक स्पेशल वीज़ा पर। बहुत सारे लोग पहुँच चुके हैं जो कि वहाँ पर लगातार रिसर्च कर रहे हैं और भी बहुत सारी जगह पर देख रहे हैं कि कहाँ कहाँ पर हम लोग को फ़ायदा हो सकता है। तो चाइना अपने ही फ़ायदा के लिए, अपने ही इंटरेस्ट के लिए आज के टाइम पर अफगानिस्तान के अंदर घूमता हुआ नजर आएगा। लेकिन अब इस आर्टिकल को हम और बेहतरीन कैसे बना सकते हैं, देखो मैं आपको और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन इस आर्टिकल के अलावा थोड़ी सी प्रोवाइड करवाऊंगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और मेरे ख्याल से आप लोग इसको नोट डाउन करके रख चुके हो, जो कि मुझे लंबे समय से फॉलो कर रहे हो, ठीक है। यहाँ पर आर्टिकल मैंने आपको बता दिया कैसे इंपॉर्टेंट है। तो हमने ये देखा कि हाल ही में जो है पूरा सिचुएशन क्रिएट हुआ, अफगानिस्तान के अंदर तालिबान का कंट्रोल हुआ, उसके बाद से जो चाइना है, चाइना ने यहाँ पर क्या करा, तालिबान को एज अ रिकग्नाइज भी, एज अ रिकग्निशन भी दिया है, ठीक है, ये आप लोग को मालूम होगा। अब क्या हुआ है, हम लोग बात करते हैं कि जो चाइना का आज के टाइम पर इकोनॉमिक इंटरेस्ट है, चाइना क्यों यहाँ पर अफगानिस्तान के अंदर घुसता हुआ नजर आएगा। सबसे पहला पॉइंट ये है रिजर्व्स ऑफ लिथियम। जो लिथियम होता है ये इसका भंडार भरा पड़ा है अफगानिस्तान के अंदर। लिथियम क्या होता है, आप जिस फ़ोन पर यह वीडियो देख रहे हो, आप जिस लैपटॉप पर यह वीडियो देख रहे हो, उसके अंदर एक बैटरी डली हुई है, उस बैटरी के अंदर लिथियम डाल डाला जाता है, ठीक है। तो वो बैटरीज कौन सी होती है, वो होती है लिथियम आयन बैटरीज। उसके बाद क्या होता है, आज के टाइम पर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर हम काम कर रहे हैं, उसके अंदर बैटरीज डली हुई होती हैं, उसके अंदर भी लिथियम डाला जाता है। तो जो लिथियम है अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट आपको ये एक तरीके से आप कह सकते हो रिसोर्स देखने को मिलेगा। और आज के टाइम पर क्या है ना, जो दुनिया के लार्जेस्ट रिजर्व्स हैं लिथियम के, वो अफगानिस्तान के अंदर पाए जाते हैं। ध्यान से सुनना, मैं दुनिया के लार्जेस्ट रिजर्व्स बोल रहा हूँ, ये बड़े से बड़ा रिजर्व अफगानिस्तान के अंदर है। और जो बैटरीज है उनके प्रोडक्शन में बड़े से बड़ा जो कंट्री है वो चाइना है। चाइना आज के टाइम पर सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन करता है बैटरीज की। अब ऑब्वियसली यहाँ पर चाइना प्रोडक्शन करेगा तो उसको लिथियम की रिक्वायरमेंट होगी और वो क्या करेगा, अफगानिस्तान के पास जाएगा, अफगानिस्तान में कोशिश करेगा और बहुत सारे डेवलपमेंट करेगा, सस्ते दाम में लिथियम को निकालेगा और सस्ते दाम में निकालने के बाद क्या करेगा, उसको लाने के बाद यहाँ से अपना ट्रेड चालू करेगा, बैटरीज के मामले में नंबर वन बनकर दिखाएगा। कुछ इस प्रकार का इंटरेस्ट यहाँ पर चाइना का नज़र आ रहा है, क्योंकि आज के टाइम पर देखो हम लोग क्या कर रहे हैं, रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं और यहाँ पर बैटरीज का जो यूज़ है वो आने वाले टाइम पर भी काफ़ी ज़्यादा हो रहा है और होने वाला भी है। तो इसको लेकर चाइना को एक बहुत बड़ा बेनिफिट ये नज़र आ रहा है। दूसरा बेनिफिट क्या है, दूसरा इंटरेस्ट क्या है, खासकर दूसरा इंटरेस्ट यह है कि अफगानिस्तान आज जिस जगह पर स्थित है, जो उसकी अफगानिस्तान की लोकेशन है, वहाँ पर बहुत सारे मिनरल डिपॉजिट्स देखने को मिलेंगे। लगभग अफगानिस्तान के अंदर थ्री ट्रिलियन डॉलर्स तक के मिनरल डिपॉजिट हैं, लेकिन हुआ क्या, इनको एक्सट्रैक्ट करना नहीं आया, इनको वहाँ से निकालना नहीं आया। ठीक है, अगर हम बात करें क्या क्या मिनरल्स मिलते हैं, तो अफगानिस्तान आज के टाइम पर रिच है, बहुत अमीर है। किस किस चीज़ के अंदर, gold, oil, bauxite, rare earth, chromium, copper, natural gas, uranium, coal, iron ore, lead, zinc, gemstone, talc, sulphur और भी यहाँ पर जिप्सम, मार्बल, ये सारी चीज़ें आप देख पाओगे, ये सारी भरपूर मात्रा में पाई जाती हैं अफगानिस्तान के अंदर। तो ये लगभग ट्रिलियंस तक का यहाँ पर अमाउंट है। तो ये इसी वजह से यहाँ पर चाइना आज के टाइम पर पहुँचा पड़ा है अफगानिस्तान के अंदर। तीसरा बहुत बड़ा रीज़न क्या है, China's belt and road initiative. China चाहता है जो चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है इस प्रोजेक्ट को बढ़ाया जाए। आपको मालूम होगा इस बी आर आई प्रोजेक्ट के अंडर में चाइना ने पूरी फोकस रखा है कि हम दुनिया भर को कनेक्ट कर सकें, लैंड के माध्यम से कनेक्ट कर सकें, प्लस सी के माध्यम से हम लोग कनेक्ट कर सकें, और कनेक्ट किया भी है चाइना ने। और सबसे बड़ा स्टेप आपको ये भी देखना होगा कि चाइना आज के टाइम पर फोकस ये कर रहा है, देखो कि हम लोग अफगानिस्तान को भी इससे कनेक्ट कर सकें, क्योंकि होगा क्या, आपको मालूम होगा पाकिस्तान के ग्वादर पोर्ट से लेकर चाइना वाले एरिया तक एक कॉरिडोर जाता है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, जिसको हम लोग सी पैक बोलते हैं, है ना। अब क्या है, वो जो कॉरिडोर है बेसिकली उसको बढ़ाने की फोकस कर रहा है आज के टाइम पर चाइना। चाइना चाहता है उस कॉरिडोर से हम लोग अफगानिस्तान के अंदर रीच कर जाएं। अगर अफगानिस्तान तक हम लोग इस प्रोजेक्ट को पहुंचाते हैं तो उससे हम लोग ईस्ट वाले पार्शन में पहुंच जाएंगे, मतलब कि जो वेस्ट एशिया है खासकर उसमें पहुंच जाएंगे, जैसे Iran, Iraq, Syria, Turkey, Saudi Arabia, इन वाले रीजन में पहुंच जाएगा। तो अभी यहाँ पर इतनी खास कनेक्टिविटी नहीं देखने को मिलेगी, तो एक कनेक्टिविटी चाइना की यहाँ पर भी बढ़ जाएगी अगर अफगानिस्तान के अंदर इसको बी आर आई प्रोजेक्ट का एक अप्रूवल मिलता है तो। ये आप लोग को ध्यान रखना है। तो ये चीज़ें हो गई। उसके बाद चाइना का आज के टाइम पर एक सिक्योरिटी इंटरेस्ट भी है। देखो खतरा क्या है, चाइना के अंदर उइगुर मुस्लिम्स देखने को मिलते हैं, ठीक है, जिसको यहाँ पर ई टी I am बोला गया है, ईस्ट टर्किश इस्लामिक मूवमेंट, जो कि आज के टाइम पर एक अलग से एक तरीके से ईस्ट तुर्किस्तान की मांग करते हैं। जो जिंजियांग वाला रीजन है चाइना के अंदर, वहाँ पर ईस्ट तुर्किस्तान की मांग करते हैं, जो उइगर मुस्लिम्स हैं, ठीक है। तो एक बहुत बड़ा कंसर्न भी देखने को मिलेगा। ऐसा यहाँ पर बोला जाता है कि इन उइगर मुस्लिम्स को सपोर्ट मिलता है तालिबान का, अलकायदा का, और लगभग साल 2000 से ही लगातार सपोर्ट मिल रहा है। तो चाइना का एक नेशनल सिक्योरिटी भी कि हम लोग रिलेशन मेंटेन करके रखें हैं किसके साथ, तालिबान के साथ, अफगानिस्तान के साथ। तो यहाँ पर चीज़ें थोड़ा सा डेवलप होती हुई नजर आएंगी। उसके बाद हम लोगों ने देखा कि देखो चाइना और अफगानिस्तान क्या इंपॉर्टेंट रिलेशंस हो सकते हैं, चाइना का क्या इंटरेस्ट है हम लोगों ने समझा। उसका एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है, आज के टाइम पर अगर चाइना और तालिबान का जो एंगेजमेंट है वो लगातार बढ़ता है और बढ़ भी रहा है, तो उससे भारत के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा। देखो भारत के ऊपर इंपैक्ट डेफिनेटली पड़ सकता है, कंसर्न पैदा होंगे, क्योंकि अभी तक यहाँ पर ये तीन चार कंट्री हैं, चाइना हो गया, पाकिस्तान हो गया, ये सारे हमारे लिए कंसर्न बने पड़े हैं। अब एक और आ जाएगा अफगानिस्तान। यहाँ पर चाइना, पाकिस्तान, तालिबान ये तीनों मिलकर भारत के इंटरेस्ट के अगेंस्ट में ही है, तो यहाँ पर ये काफ़ी तक नुकसान प्रोवाइड करवा सकते हैं। प्लस चाइना आज के टाइम पर जब अफगानिस्तान के अंदर अच्छे से पैर पसार चुका होगा, जैसे आज के टाइम पर बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ कर रहा है, जैसे श्रीलंका के साथ किया, ठीक है, और भी बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ किया, तो क्या होगा यहाँ पर उससे जो भारत के बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं, भारत ने भी बहुत सारा पैसा करोड़ों रुपए खर्चा है हमने अफगानिस्तान के अंदर, वो सारे प्रोजेक्ट कहीं ना कहीं बर्बाद होते हुए नजर आएंगे। I hope आपको ये आर्टिकल अच्छे से क्लियर हुआ है। आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल पर। न यहाँ पर आता है नेक्स्ट आर्टिकल जहाँ पे चर्चा की गई है जो हमारे आर्मी चीफ जनरल हैं मनोज नरवणे साहब। यहाँ पर क्या हुआ कि ये वेडनेसडे में एक सेमिनार में थे और वो जो सेमिनार है वो इंडिया बांग्लादेश के ऊपर था। इंडिया बांग्लादेश के लगभग पचास साल की फ्रेंडशिप पूरी हो चुकी है, इसके ऊपर एक सेमिनार रखा गया। तो हमारे जनरल मनोज नरवणे साहब ने काफ़ी सारी चीज़ें बोली हैं। देखो अब जो स्टेटमेंट होता है उसके ऊपर मैं ज़्यादा ध्यान नहीं देता हूँ और आप लोगों से ही पहले बोल चुका हूँ कि स्टेटमेंट के ऊपर ध्यान नहीं देना चाहिए, लेकिन यहाँ पर कुछ ऐसे दो चार स्टेटमेंट है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। पहली चीज़ तो आप लोगों को ये देखना होगा, इन्होंने ये बोला कि आज के टाइम पर इंडिया और बांग्लादेश के जो रिलेशंस है वो काफ़ी अच्छे हैं। एक दो चीज़ों को लेकर रिलेशंस खराब हो जाते हैं, कभी वाटर डिस्प्यूट को लेकर हो जाता है, अदरवाइज यहाँ पर अगर बात करें लैंड बॉर्डर एग्रीमेंट की, एक ऐतिहासिक अग्रीमेंट हुआ था हिस्ट्री के अंदर। इंडिया बांग्लादेश का अगर इतिहास देखें तो एक एग्रीमेंट हुआ था लैंड बॉर्डर एग्रीमेंट। ये जो एग्रीमेंट है, अब इससे क्या हुआ, दोनों कंट्रीज़ ने बहुत अच्छी तरीके से जो इनके बॉर्डर डिस्प्यूट्स थे, बॉर्डर को लेकर विवाद थे, उसको रिजॉल्व किया, बहुत शांतिपूर्वक यहाँ पर अपने डिस्प्यूट्स को ख़त्म किया। तो यहाँ पर नरवणे साहब ये बोलते हैं कि जिस प्रकार से इंडिया बांग्लादेश के बॉर्डर डिस्प्यूट्स को ख़त्म किया गया था, उसी प्रकार से किसी ना किसी बॉर्डर को डिस्प्यूट को ख़त्म किया जा सकता है। अब ये टारगेट कर रहे हैं इंडिया चाइना वाले एरिया को। आपको मालूम होगा इंडिया चाइना के बीच में लगातार हम लोगों ने देखा 2020 के अंदर अभी भी यहाँ पर लगातार बॉर्डर डिस्प्यूट्स देखने को मिल रहे हैं, चाइना के साथ हमारे कंसर्न्स बहुत सारा देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर इन्होंने ये बताया है कि बॉर्डर डिस्प्यूट कैसे सुलझाते हैं, वो इंडिया और बांग्लादेश के बॉर्डर डिस्प्यूट से कोई भी सीख सकता है। ये यहाँ पर इनका स्टेटमेंट है। तो मैं आप लोगों को बताता हूँ कि आखिरकार इंडिया बांग्लादेश के बीच में जो ये बॉर्डर रिजॉल्व हुआ था, बॉर्डर डिस्प्यूट रिजॉल्व हुआ था, वो किस प्रकार से हुआ था। तो article GS paper two international relations के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। देखो यहाँ पर इसमें क्या हुआ था, ये जो अग्रीमेंट है लैंड बॉर्डर अग्रीमेंट हुआ था, बांग्लादेश के इंक्लेव्स बहुत सारे इंडिया के अंदर थे, और इंडिया के बहुत सारे इंक्लेव्स बांग्लादेश के अंदर थे। इन सबको ट्रांसफ़र कर दिया गया 31 जुलाई 2015 के अंदर। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है, एग्जाम्पल लेते हैं, यहाँ पर इंडिया है, ठीक है, इधर बांग्लादेश है। अब क्या हुआ, इन दोनों के बीच में ये टेरिटरी है, इन दोनों के बीच में यहाँ पर बॉर्डर बना हुआ है। अब क्या हुआ, अब बहुत सारे जो आइलैंड्स आप कह सकते हो या एंक्लेव्स, मैं आइलैंड्स बोल देता हूँ तो आपको थोड़ा सा अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। बहुत सारे आइलैंड्स यहाँ पर बांग्लादेश की टेरिटरी में है, ठीक है, और बहुत सारे आइलैंड्स यहाँ पर किनारे यहाँ पर इंडिया की टेरिटरी में, और इन आइलैंड्स पर बहुत सारे लोग भी रहते हैं। लेकिन क्या हुआ, इन टेरिटरीज़ के अंदर ऐसे लोग रहते हैं जो कि बांग्लादेशीज हैं, और यहाँ पर बांग्लादेश को बिलोंग करती हैं सारी टेरिटरीज, ये सारे आइलैंड। और ये जो बांग्लादेश के अंदर ये सारे आइलैंड्स जो टेरिटरीज़ हैं, ये यहाँ पर बहुत सारे इंडियंस रहते हैं और इंडिया को बिलोंग करती हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ, और ये किस किस टेरिटरी में आ रही है आखिरकार, ये जो एक तरीके से एंक्लेव्स हैं ये इंडिया की टेरिटरी में आ रहे हैं, ये एंक्लेव्स बांग्लादेश की टेरिटरी में आ रहे हैं। तो इसी को लेकर ये अग्रीमेंट हुआ, ये लैंड बॉर्डर अग्रीमेंट जो हुआ, इसके अंदर बोला गया जितने भी ये प्लेसेस हैं ये इंडिया को ट्रांसफर कर दिए गए, और जो भारत के अंदर ये प्लेसेस थे जो कि बांग्लादेश को बिलोंग कर रहे थे वो बांग्लादेश को ट्रांसफर कर दिए गए। तो इस प्रकार का ये एक तरीके से अग्रीमेंट हुआ था, ये आप लोग ध्यान रख सकते हो, ठीक है। इस प्रकार के एग्रीमेंट कोई भी कर सकता है, लेकिन यहाँ पर क्या है, इस प्रकार से कोई भी डिस्प्यूट हो तो सुलझाया जा सकता है, ऐसा इनका स्टेटमेंट है। इकतीस जुलाई 2015 को यह एग्रीमेंट हुआ था। इस अग्रीमेंट के अंदर क्या किया गया, लगभग सत्रह हज़ार की जो सत्रह हज़ार एकड़ की जो ज़मीन थी बांग्लादेश को दी गई, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो सात हज़ार एकड़ की ज़मीन है वो यहाँ पर भारत को मिली थी। लगभग 162 एंक्लेव्स मिले थे जो वेस्ट बंगाल, असम, त्रिपुरा और मेघालय वाले रीजन के अंदर है, ठीक है। और क्या हुआ, ये सब एक अमेंडमेंट के थ्रू था, और ये जो अमेंडमेंट हुआ था वो हुआ था वन हंड्रेड नाइनटीन, एक सौ उन्नीसवां अमेंडमेंट हुआ था। ये आप लोग को ध्यान रखना है, डायरेक्टली आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि एक सौ उन्नीसवां अमेंडमेंट किस चीज़ से रिलेटेड है, तो आप लोगों को पता होना चाहिए। हाँ, इंडिया बांग्लादेश के लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट से रिलेटेड है। अब सबसे पहली बात हम लोग थोड़ा सा मैप में कवर करेंगे, तो इधर आपको ये इंडिया का मैप दिख रहा होगा, ठीक है। इधर आपको ये जो एक तरीके से चिकन नेक दिख रहा होगा जो कि नॉर्थ ईस्टर्न रीजन को कनेक्ट करता है। अब इधर वेस्ट बंगाल का एरिया नजर आ रहा है, मेघालय नजर आ रहा है, त्रिपुरा नजर आ रहा है, असम नजर आ रहा है, नीचे बांग्लादेश है, ठीक है। अब क्या हुआ, यहीं पर बहुत सारी टेरिटरीज हैं, बहुत सारे इंक्लेव्स आइलैंड्स, मैं डायरेक्टली बोलता हूँ तो बहुत सारे आइलैंड्स हैं जैसे कि ये बांग्लादेश की टेरिटरी में, और बहुत सारे यहाँ पर आइलैंड्स जो है इंडिया की टेरिटरी में थे, तो इन्हीं को यहाँ पर ट्रांसफर किया गया, इधर से उधर और उधर से इधर किए गए हैं, ठीक है। इस मैप को देखते हैं, इसमें थोड़ा सा और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जो ये ऑरेंज कलर का ऊपर वाला एरिया है ये वेस्ट बंगाल हो गया, नीचे बांग्लादेश हो गया, और जो ये एक तरीके से ब्लू वाली लाइन है ये बाउंड्री है, ये इंडिया और बांग्लादेश के बीच में बाउंड्री है। अब जो ये ऑरेंज वाली टेरिटरीज है, जो ऑरेंज वाले एरिया हैं, ये इंडिया को बिलोंग करते हैं, ये इंडिया के एंक्लेव्स हैं। और उधर की साइड इंडिया के पास, मतलब आप देख पाओगे इस, इस बाउंड्री के पार में ये जो हरे वाले एंक्लेव्स हैं ये बांग्लादेशी एंक्लेव्स हैं, तो इन्हीं को ट्रांसफ़र किया गया है, ये इंडिया को दे दिया गया और ये बांग्लादेश को दे दिया गया है, ठीक है। मतलब ये अपनी जगह पर स्थित है, ये इधर दे दिया गया और उधर दे दिया गया, तो ये आप लोग इसके बारे में ध्यान रख सकते हो। तो इस प्रकार से यहाँ पर टेरिटरीज को ट्रांसफ़र किया गया है।
आई होप आपको ये अच्छे से क्लियर हो चुका है। आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। इसी के ऊपर एक और छोटा सा आर्टिकल दिया गया है जो कि यहाँ पर चर्चा करता है कि जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर है, इन्होंने भी यहाँ पर वेडनेसडे में एक स्टेटमेंट दिया है और इन्होंने बोला भारत आज के टाइम पर डिजास्टर मैनेजमेंट में काफ़ी आगे निकल चुका है। खासकर बात करें, भारत ने अपने आप को एक तरीके से प्रूव कर दिया है कि हम लोग यहाँ पर फर्स्ट रिस्पॉन्डर हैं इंडियन ओशन रीजन के अंदर। जो पूरा का पूरा इंडियन ओशन रीजन है, वहाँ पर अगर हम देखें कोई भी क्राइसिस आता है या फिर किसी भी कंट्री के अंदर कोई भी क्राइसिस आता है तो भारत सबसे पहली बार मदद के लिए पहुँचता है। और उसके बाद यहाँ पर बोला गया आज के टाइम पर भारत ह्यूमैनिटेरियन एड और डिजास्टर रिलीफ के लिए जाना जा रहा है। हम लोगों ने काफ़ी सारी कंट्रीज़ की मदद करी है, जिसको देखो H A D R humanitarian aid और डिजास्टर रिलीफ, इसको एच ए डी आर बोला गया। आगे से एच ए डी आर ही मैं यूज़ करने वाला हूँ इस आर्टिकल के अंदर। इन्होंने बोला साल 2015 के अंदर आप देख पाओगे ऑपरेशन राहत चलाया था यमन के अंदर, उसके बाद साइक्लोन आया श्रीलंका के अंदर 2016 के अंदर, फिर उसके बाद अर्थक्वेक आया इंडोनेशिया में 2019 में, फिर बहुत सारे साइक्लोन इदाई हमने देखा मोजाम्बिक के अंदर, और भी बहुत सारे लैंड स्लिप हुए, फ्लडिंग आई मडगास्कर के अंदर। तो अपने आप में ये सारी कंट्रीज जो इंडियन ओशन के आसपास देखने को मिलेगी इसी रीजन के अंदर है। तो क्या हुआ, इन कंट्रीज़ के अंदर काफ़ी बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो चुकी थी इन सारे डिजास्टर की वजह से सारी जो प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई थी। तो यहाँ पर क्या हुआ, भारत ने मदद की है। तो भारत इंडियन ओशन रीजन में अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री देखने को मिलेगा। प्लस भारत ने इन सभी कंट्रीज़ को ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस प्रोवाइड किया है। ये यहाँ पर हमारे डिफेंस मिनिस्टर का स्टेटमेंट निकल कर आया है। आई होप आपको ये आर्टिकल अच्छे से क्लियर हो चुका है। आगे बढ़ेंगे, अब यहाँ पर ज़्यादा कुछ है नहीं, डायरेक्टली आएंगे पेज नंबर 11 के ऊपर, दैट इज वर्ल्ड सेक्शन। अभी हमने इस वाले आर्टिकल को डिस्कस किया है, तुरंत ही मैंने आप लोगों को बता दिया था क्योंकि एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल था। उसके बाद एक आर्टिकल ये है, देखो श्रीलंका को लेकर चर्चा की गई है। श्रीलंका का जो कैबिनेट है उन्होंने यहाँ पर जो चाइना का रोल है टर्मिनल प्रोजेक्ट पर उसको क्लियर कर दिया। इसका मतलब क्या मैं आपको बहुत सिंपल शब्दों में समझाता हूँ। मान लो यहाँ पर ये इंडिया की टेरिटरी है नीचे से, और उसके बाद यहाँ पर ये श्रीलंका का मैप आपको देखने को मिलेगा नीचे की साइड से, आ, मतलब श्रीलंका का पूरा मैप ही है। अब क्या हुआ, यहाँ पर इंडिया ने एक तरीके से एक प्रोजेक्ट के ऊपर काम करने की ठानी थी। हम लोग क्या कर रहे थे, west coast terminal, sorry east coast terminal, ठीक है, ईस्ट कोस्ट टर्मिनल एक तरीके से पोर्ट था यहाँ पर श्रीलंका के अंदर, उस पोर्ट को हम लोग डेवलप कर रहे थे, ठीक है। इंडिया और जापान और श्रीलंका ये तीनों मिलकर डेवलप कर रहे थे। लेकिन हुआ क्या, एंड वक्त पर जब डेवलप करने का टाइम आया तो श्रीलंका ने मना कर दिया। श्रीलंका ने इस पूरे एग्रीमेंट को स्क्रैप कर दिया। उन्होंने बोला नहीं, यहाँ पर आप लोग इसको डेवलप मत करो, ईस्ट कोस्ट टर्मिनल को डेवलप मत करो, ठीक है। तो इंडिया ने बोला क्या करें फिर, तो यहाँ पर उन्होंने बोला ईस्ट कोस्ट की बजाय आप लोग वेस्ट कोस्ट टर्मिनल को डेवलप कर सकते हो, यहाँ पर आप लोग काम कर सकते हो, इसको बिल्ड कर सकते हो। तो हम लोग ऑब्वियसली रिलेशन खराब हो जाएंगे क्योंकि हम लोग एंड वक्त पर आते आते हम जब इसके ऊपर काम शुरू करने वाले थे तो क्या हुआ, श्रीलंका ने मना कर दिया इसको लेकर। और पता मना करके क्या हुआ, ये जो ईस्ट कोस्ट टर्मिनल है इसका काम किसको दे दिया, चाइना को। तो चाइना का जो रोल है टर्मिनल प्रोजेक्ट के ऊपर ये अभी यहाँ पर कैबिनेट ने क्लियर कर चुका है, मतलब अब काम शुरू हो जाएगा, कैबिनेट बिल्कुल क्लियर कर चुका है सब मामला को, चाइना अब यहाँ पर काम करने वाला है। और चाइना को आप देख सकते हो इतना इंपॉर्टेंस इन्होंने दिया है इंडिया के कंपैरिजन में। और इंडिया हालांकि एक नेबरिंग कंट्री है, हालांकि कितना सपोर्ट भारत ने प्रोवाइड करवाया है। अब आप कहोगे चाइना ने भी सपोर्ट प्रोवाइड करवाया है, बिल्कुल चाइना ने भी बहुत सारे पैसा प्रोवाइड करवाया है श्रीलंका को, लो, श्रीलंका को, लेकिन क्या वो पैसा वर्थ है करता है? बिल्कुल नहीं, क्योंकि श्रीलंका के अंदर, श्रीलंका को आज के टाइम पर डेट ट्रैप डिप्लोमेसी के अंदर फंसा दिया है। मतलब कि जो ये पैसा है ये इतना सारा प्रोवाइड करवाने के बाद चाइना आज के टाइम पर अपना कब्जा करता हुआ नजर आएगा। आपको मालूम होगा एक पोर्ट है हम्बनतोटा पोर्ट, इसको तो हम लगभग, लगभग मतलब 100 साल की लीज पर तो ले ही लिया है, ठीक है। आप कह सकते हो कि इतना अप्रॉक्स इतने साल के लिए इसको उस पोर्ट को लीज पर लिया, रेंट पर लिया, तो आप कह सकते हो चीज़ों को आज के टाइम पर कब्जा आता हुआ नजर आएगा। ये एक्स की डेट ट्रैप डिप्लोमेसी है, ऐसा चाइना बहुत सारी कंट्रीज के साथ करता हुआ नजर आता है। पहले तो भरपूर मात्रा में पैसा प्रोवाइड करवा देगा, फिर उसके बाद जो वो पैसा है, ठीक है, अब जब लेने की बात आएगी देखो उसके बाद क्या होगा, वो कंट्रीज़ पैसा चुका नहीं पाती हैं, अब उसके लिए भी वो लोन चुकाने के लिए भी लोन लेती हैं। तो ऐसे यहाँ पे कंट्रीज़ के ऊपर बर्डन बढ़ता हुआ चला जाता है और चाइना फिर उसके बाद यहाँ पर अपना काम करवाता रहता है। तो इस प्रकार की चीज़ें देखने को मिलती हैं। वही श्रीलंका के अंदर साथ देखने को मिला है। जो भी चीज़ें मैंने आपको बताई है वो आर्टिकल के अंदर मेंशन किया गया। तो अभी यहाँ पर भारत को वेस्ट कोस्ट टर्मिनल का प्रोजेक्ट दिया गया है, लेकिन अभी यहाँ पर इंडिया के जो रिलेशन है श्रीलंका के साथ वो इसी वजह से थोड़े से ख़राब भी हुए थे। तो ये आपको ध्यान रखना है कि ये ईस्ट कोस्ट टर्मिनल क्या है, मैंने आप लोग को बता दिया। एक, एक पोर्ट को डेवलप किया जा रहा है। ओके, तो ये एक सिंपल सा आर्टिकल था। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आर्टिकल। नेक्स्ट आर्टिकल में चर्चा की गई है जो यूएस प्रेसिडेंट हैं जो बाइडन, इन्होंने ताइवान को इनवाइट किया कि जो ताइवान है वो ऑनलाइन मीटिंग करेगा ऑन डेमोक्रेसी। अब यहाँ पर ताइवान को बुलाया गया, ताइवान ने ये इस, इसके बदले में काफ़ी हद तक थैंक यू बोला है यूएस को, और ताइवान कह रहा है कि हमारी इस प्रकार से पहली मीटिंग ये रहने वाली है। और ताइवान ने थैंक तो किया क्या है, साथ साथ यहाँ पर आप कह सकते हो चाइना ने अपना कंसर्न दिखाया है। चाइना बोलता है कि यार ये बिल्कुल गलत हो रहा है, ताइवान जो चाइना का पार्ट है और आज नहीं तो कल ताइवान चाइना का बनेगा बनेगा। अगर यहाँ पर चाइना को एक तरीके से कोई ज़ोर ज़बरदस्ती करनी भी होगी तो भी यहाँ पर चाइना करेगा, ये बीजिंग का स्टेटमेंट निकल कर आया है। ठीक है, तो यहाँ पर ताइवान को ज़्यादा डेमोक्रेसी की तरफ सपने दिखाने की ज़रूरत नहीं है, पहली बात तो आप देख पाओगे। और उसी के साथ यहाँ पर चाइना का एक और स्टेटमेंट ये रहता है कि देखो यूएस इस मामले से बिल्कुल पीछे हट जाए। अभी आपको मालूम हो एक समिट हुआ था यूएस और चाइना के बीच में, जहाँ पर जो चाइना है जी जिनपिंग, इन्होंने पहले ही बोल दिया था कि देखो आज के टाइम पर जो यूएस है अगर वो ताइवान के मामले में पड़ेगा तो कहीं ना कहीं वो आग से खेलेगा। ठीक है, तो इस प्रकार की चीज़ें हम लोग को देखने को मिलती हैं। लेकिन क्या हुआ, यूएस आज के टाइम पर पूरी तरह से सपोर्ट करता हुआ नज़र आएगा ताइवान को, और यूएस यहाँ पर एक तरीके से आप कह सकते हो कि पूरा मतलब जो एक तरीके से ताइवान है उसको सपोर्ट कर रहा है और आज के टाइम पर डेमोक्रेसी की तरफ बढ़ा रहा है, और ताइवान चाह भी रहा है इन चीज़ों को, और उसको लेकर एक मीटिंग होगी लगभग 9 दिसंबर या 10 दिसंबर के आसपास ये मीटिंग देखने को मिलने वाली है, ऑनलाइन समिट होगा और उसके बाद ही हमारे पास और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन निकल कर आएंगी। अभी कुछ ज़्यादा ऐसी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन नहीं है, अभी सिर्फ और सिर्फ मीटिंग के बारे में हम लोग को एक छोटे सी बात ही मालूम है। जो मीटिंग होगी तो उसके बाद ही हम लोग को जो भी एग्जैक्टली क्या क्या डिस्कशन हुआ है वो हम लोग को पता चलेगा। आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल पर।
नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं तो अभी आपको मालूम होगा जो हमारी सरकार है वो क्रिप्टो को रेगुलेट करने के लिए एक बिल ला रही है। अब विंटर सेशन में इस बिल के बारे में चर्चा होगी। आपको मालूम होगा इस बिल का जो डिस्कशन है मैंने आप लोगों के साथ कल ही किया था। कल मैंने आप लोगों को इस बिल के बारे में सारी चीज़ें बताई हैं, क्रिप्टो करेंसी के बारे में सारी चीज़ें बताई हैं। तो अभी जो हमारी केंद्र सरकार है वो क्रिप्टो करेंसी को बैन करने के बारे में चर्चा की है। देखो बैन क्या, उसको रेगुलेट करने के बारे में चर्चा की गई थी कि जो प्राइवेट करेंसी है, खासकर जो प्राइवेट बिटकॉइंस है, इनको बंद कर दिया जाएगा। तो इसकी वजह से क्या हुआ है, लोगों ने बिटकॉइन बेचना चालू कर दिए, जो उन्होंने होल्ड कर रखे थे वो बिटकॉइन बेचना चालू करे और क्रिप्टो करेंसी इतनी बुरी तरह से क्रैश हुआ है वो सबको मालूम होगा, ठीक है, जिन्होंने इन्वेस्ट किया होगा। हाँ मुझे मालूम है काफ़ी बुरी तरह से क्रैश हुआ था कल क्रिप्टो करेंसी का मामला, ठीक है, यह हम लोगों ने देखा है। तो ये स्टेटमेंट निकल कर आया है। बाय द वे यहाँ पर आर्टिकल में वही चीज़ें जो कि आप लोग डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन आपके साथ यहाँ पर एक क्वेश्चन यहाँ पर पूछना चाहूँगा आप लोगों से, वो ये है, कल मैंने आप लोगों को समझाया था क्रिप्टो करेंसी के बारे में, आज आप लोग मुझे बताओगे क्रिप्टो करेंसी के बेनिफिट्स क्या देखने को मिल रहे हैं, प्लस क्रिप्टो करेंसी से चैलेंजेस क्या निकल कर आ रहे हैं, मतलब इसके फायदे या कॉन्स दोनों मैंने आपके साथ डिस्कस किए थे, आज आप लोग बताओगे। प्लस उसके बाद ये जो बिल लाया जा रहा है इस बिल का नाम क्या है, ये तीन क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको नीचे कॉमेंट सेक्शन में देना है। अब चलते हैं डायरेक्टली EditorialAnalysis पर, देखेंगे आज के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को। मैं डेफिनेटली क्रिप्टो करेंसी के बारे में बताता, लेकिन आज मेरे मतलब आज मैं सही से बोल नहीं पा रहा हूँ, थ्रोट में काफ़ी पेन है, मैं आज बोल नहीं पा रहा हूँ सही से। आप देख भी नहीं पा रहे होंगे कि काफ़ी अजीब सी यहाँ पर आवाज़ भी आ रही होगी और बोल भी नहीं पा रहा हूँ, काफ़ी चीज़ों में अटक रहा हूँ। तो इस वजह से यहाँ पर मैं कोशिश कर रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा आपसे भी क्वेश्चन पूछूँ जो कि हम डिस्कस कर चुके हैं। मतलब एक ही क्वेश्चन पूछा है वैसे तो अभी क्रिप्टो करेंसी, बाकी सारा जो भी इंपॉर्टेंट डिस्कशन है वो हम लोगों ने करा ही करा है। तो आज जो EditorialAnalysis है, सबसे पहली बात यहाँ पर इस EditorialAnalysis को छोड़ना है, ठीक है। फार्म लॉज रिपील को लेकर चर्चा की गई जो कि ऑलरेडी हम लोग काफ़ी बार डिस्कशन कर चुके हैं। इस आर्टिकल को देखेंगे, पोक्सो के बारे में चर्चा की जा रही है, कल हमने इसके बारे में डिस्कशन भी किया था। उसका एक आर्टिकल ये है, यूरोप के अंदर कोरोना वायरस के केसेस बढ़ रहे हैं, कुछ खास नहीं है, एक ओवरव्यू लेंगे बस। ये आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, इकॉनमी के पर्सपेक्टिव से ऑथर ने काफ़ी सारी चीज़ें बताई हैं कि इंडिया की जो रिकवरी है वो के शेप्ड रिकवरी है, हमारी वी शेप्ड रिकवरी नहीं है, वो के शेप्ड रिकवरी है। तो डिस्कस करेंगे V shape recovery, K shape recovery क्या होती है। उसके बाद एक लास्ट EditorialAnalysis ये देखने को मिलेगा, श्रीलंका के अंदर फूड क्राइसिस देखने को मिले हैं और श्रीलंका ने, जो श्रीलंका की जो सरकार है उन्होंने अपने पैर पर खुद कुल्हाड़ी मारी है। वो कैसे मारी है आगे हम लोग इसके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। सबसे पहले आर्टिकल इसको देखेंगे हम लोग। यहाँ पर ऑथर क्या लिखते हैं, ऑथर लिखते हैं कि जो इंडिया है, देखो आज के टाइम पर इंडिया की इकॉनमी काफ़ी तेज़ी से ग्रो हो रही है, लेकिन दूसरी तरफ देखें तो बहुत सारे लोगों ने प्रेडिक्शन किया था कि जो भारत की इकॉनमी है वो वी शेप्ड रिकवरी में देखने को मिलेगी। वी शेप का मतलब क्या होता है, एकदम तेज़ी से हमारी इकॉनमी गिरी है तो तेज़ी से उठती हुई नजर आएगी, ऐसा देखने को मिलेगा। लेकिन आज के टाइम पर ऑथर ये बोलते हैं ये हमारी रिकवरी वी शेप नहीं है, हमारी रिकवरी कौन सी है, हमारी रिकवरी है के शेप। तो जो रिकवरी आज के टाइम पर हम लोग देख रहे हैं, the recovery we see today is more K shape than V shape. K shape का मतलब यह है, देखो इस रिकवरी के अंदर बहुत सारे लोग तो ग्रो करते हैं लेकिन बहुत सारे लोग ग्रो नहीं करते हैं, बहुत स्लो रेट से ग्रो करते हैं। ये आप लोग को इसके बारे में समझना होगा। इसका मतलब क्या है, देखो के शेप रिकवरी का मतलब है आज के टाइम पर जो इंडस्ट्रीज़ हैं, बहुत सारे मतलब बहुत सारी एक तरीके से ग्रुप्स होते हैं, इंडस्ट्रीज़ होती हैं जो काफ़ी तेज़ी से ग्रो करती हैं, लेकिन बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ ग्रुप ग्रो नहीं कर पाते हैं, उनकी हालत काफ़ी बुरी रह जा-, रह जाती है। तो वो यहाँ पर हमारा वो एक तरीके से के शेप रिकवरी के अंदर आता है।
यहाँ पर आप ये वाला इमेज देख पा रहे होंगे, ये इस प्रकार से क्या है, क्या होता है इकोनॉमी के अंदर जो प्रोफेशनल्स हैं वो तो लगातार ग्रो हो रहे हैं, लेकिन जो दूसरे लोग हैं वो एक तरीके से डाउन होते हुए नजर आते हैं, वो अच्छे से उनकी ग्रोथ देखने को नहीं मिलती है। इसी वजह से हम इसको बोलते हैं के शेप रिकवरी। अब बात करते हैं कुछ इंडस्ट्रीज़ के बारे में। यहाँ पर बताया गया कि आज के टाइम पर सरकार की बहुत सारी जो टैक्सेशन पॉलिसीज़ हैं, सरकार बहुत सारा टैक्स वगैरह लेती है, ये कंटिन्यू रिग्रेसिव देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर क्या है, इसका मतलब ये है जो इनडायरेक्ट टैक्सेस है वो लगातार बढ़ा दिए गए हैं। इनडायरेक्ट टैक्स और डायरेक्ट टैक्स के बीच में डिफरेंस मैं आपको काफ़ी बार बता भी चुका हूँ। इनडायरेक्ट टैक्स जो कि आप लोग हर एक प्रोडक्ट पर इनडायरेक्टली पे कर रहे हो, देखो इनडायरेक्ट टैक्स हर कोई पे करता है। अगर बात करें डायरेक्ट टैक्स तो डायरेक्ट टैक्स के अंदर इनकम टैक्स वगैरह आ गया, जो कि यहाँ पर इनकम्स के हिसाब से जनरेट करी जाती हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन इनडायरेक्ट टैक्स हर कोई व्यक्ति पे करता है, चाहे वो कोई भी व्यक्ति हो, चाहे वो रिक्शे वाला व्यक्ति हो, चाहे वो एक अमीर से अमीर व्यक्ति हो, हर एक व्यक्ति इनडायरेक्ट टैक्स देता है। तो आज के टाइम पर हम देख पा रहे हैं इनडायरेक्ट टैक्स को इंक्रीज किया गया है, डायरेक्ट टैक्स लो हो रहा है, इसकी वजह से प्रॉब्लम यहाँ पर देखने को मिलेगी, ठीक है, ऐसे यहाँ पर ऑथर बोलते हैं। तो आज के टाइम पर क्या है, अगर हम बात करें टू व्हीलर्स की, मतलब जो दो पहियों वाला व्हीकल है, दो पहियों वाला वाहन है, इसके जो बिक्री है वो काफ़ी हद तक कम हुई है, मतलब कि इसकी जो ग्रोथ है काफ़ी तेज़ी से बेकार होती हुई नजर आई है। ये जो रिपोर्ट है ये पब्लिश करी है एक एनालिटिकल कंपनी क्रासिल ने। इन्होंने यहाँ पर ही बताया साल 2021 के अंदर जो दो व्हीलर के व्हीकल्स है, दो पहिए वाले व्हीकल्स हैं, इनकी जो सेल है वो लगातार कम हुई है, थ्री से लेकर सिक्स परसेंट तक लगातार सालों साल यहाँ पर कम होती हुई नजर आ रही है। साल 2020 के अंदर तो ठप्पी हो चुका था मामला पेंडेमिक की वजह से, और हमने तो सोचा था कि साल 2021 के अंदर ये जो फेस्टिवल आ रहा है, ये अभी दिवाली आ रही है, धनतेरस आ रहा है, यहाँ पर ग्रोथ देखने को मिलेगी, लेकिन तब भी हमने टू व्हीलर्स के सेक्टर के अंदर ग्रोथ नहीं देखी है, ठीक है, ये यहाँ पर बताया गया। लेकिन क्या हुआ, जो प्रीमियम कार्स या प्रीमियम मोटरसाइकिल्स देखने को मिलेगा उनमें थोड़ी बहुत हम लोग को ग्रोथ देखने को मिली, अदरवाइज यहाँ पर जो भी यहाँ पर एक तरीके से टू व्हीलर्स है खासकर उनके अंदर कोई ग्रोथ नहीं हुई है, ये यहाँ पर बताया गया। तो इंडस्ट्री ग्रो नहीं कर रही है, ये चीज़ हम लोग देख सकते हैं। उसके बाद इंपैक्ट ऑफ टैक्सेशन, जो आज के टाइम पर टैक्सिंग लगाई जा रही है, सरकार जो टैक्स लेती है, सरकार बहुत ज़्यादा टैक्स लेती है। अगर हम बात करें, सरकार दो प्रकार के टैक्स को मेंटेन करती है, एक होता है इनडायरेक्ट टैक्स, एक होता है डायरेक्ट टैक्स, ये आप लोगों को पता ही है। तो सरकार आज के टाइम पर इनडायरेक्ट टैक्स फ्यूल के ऊपर चार्ज कर रही है, ठीक है, कंज्यूमर प्रोडक्ट्स के ऊपर चार्ज कर रही है। और क्या हुआ है, जो कॉर्पोरेट टैक्स है उसको कम कर रखा है, आपने इनडायरेक्ट टैक्स को बढ़ा रखा है, डायरेक्ट टैक्स को कम कर रखा है। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी कंसर्न वाली बात है। हमारी सरकार ने रिसेंटली आपको मालूम होगा टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स के ऊपर जो टैक्सेस हैं उसको इंक्रीज कर दिया, पाँच से बारह परसेंट तक टेक्सटाइल को, टेक्सटाइल प्रोडक्शन के ऊपर जो कपड़ों का एक तरीके से प्रोडक्शन है उसके ऊपर टैक्सेस को बढ़ाया गया। अब क्या हुआ, इन्फ्लेशन जैसे जैसे बढ़ेगा, देखो देखो महंगाई बढ़ रही है, अब क्या हुआ, जो बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे मिडिल क्लास लोग हैं, बहुत सारे लोअर मिडिल क्लास लोग हैं जो कि सालों से काम कर रहे हैं, उसी सैलरी पर काम कर रहे हैं, उनकी सैलरी तो बिल्कुल वही है, महंगाई बढ़ रही है, तो इससे क्या होगा, इससे तो बुरा असर उनके ऊपर ही पड़ेगा। महंगाई लगातार बढ़ रही है और क्या हो रहा है, आप कह सकते हो कि उनकी इनकम वहीं की वहीं है, उनकी जो इनकम है वो कांस्टेंट है, और इन्फ्लेशन बढ़ेगा, टैक्सिंग पावर बढ़ेगी, टैक्सेस बढ़ेंगे, तो इससे क्या होगा, जो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी है उसके ऊपर काफ़ी बड़ा प्रेशर पड़ेगा, प्लस यहाँ पर जो लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, उनके ऊपर काफ़ी बड़ा प्रेशर पड़ता हुआ नजर आएगा।
फिर बात करी गई एनरेगा के बारे में। आपको मालूम होगा Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act के बारे में। यहाँ पर बोला गया था लगभग 50 मिलियन तक यहाँ पर, सॉरी 50 लोगों तो जॉब्स प्रोवाइड करवाने की, मतलब जो 50 लोग हैं उन्होंने अपनी जॉब्स खोई थी अक्टूबर के अंदर, ठीक है। यहाँ पर क्या हुआ, इन्होंने लोग लगभग इन, इन सारे लोगों ने जॉब्स खोई, ऐसा एक रिपोर्ट बताती है हमें। उस रिपोर्ट का नाम है C M I central for monitoring Indian economy. इन्होंने बताया लगभग 50 लाख लोगों ने अक्टूबर के महीने तक यहाँ पर जॉब्स खोई हैं, ऐसा यहाँ पर देखने को मिला। लेकिन जो ज़्यादातर जॉब्स खोई गई हैं वो हमने देखा है कि इकॉनमिक एक तरीके से जो एक तरीके से हमारी एक तरीके से जो इकॉनमी वो काफ़ी काफ़ी हद तक डाउन चल रही थी, तभी यहाँ पर सारी जॉब्स यहाँ पर जाती हुई नजर आई हैं। देन उसके बाद क्या होता है, एडिशनली बात करें तो हमारी सरकार की एक स्कीम है Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act. ये क्या वो करता है, ये बहुत सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट जनरेट करके देता है, मतलब कि बहुत सारे लोगों को एक तरीके से लगभग वेज प्रोवाइड करवाता है, मजदूरी प्रोवाइड करवाता है, उनको काम देता है। लेकिन क्या हुआ, हमने ये देखा कि इसके अंदर भी क्या हुआ कि सरकार ने जो बजट एलोकेशन है वो कम कर दिया है। मतलब इस इस एक्ट के अंदर में जो पैसा दिया जाता है दिया जाता है उसके अंदर कट डाउन देखने को मिला, 34% से इसके अंदर कट डाउन किया गया। अब इससे नुकसान किसको हुआ, इससे जो यहाँ पर लोग हैं, यहाँ पर जो मजदूर आदमी है वो किस चीज़ के ऊपर डिपेंड है, वो इसी चीज़ के ऊपर डिपेंडेंट है कि हाँ भाई मजदूरी करेंगे, पैसा मिलेगा, रोज़ रोज़ कमा रहे हैं, रोज़ खा रहे हैं। लेकिन क्या हुआ, अब यहाँ पर इसके लेकर भी यहाँ पर सरकार ने कट डाउन किया। इससे क्या हुआ, जो लोग हैं जिन्होंने काम किया है उनको भी यहाँ तक वेजेस काफ़ी लेट मिले हैं, काफ़ी हद तक देरी से यहाँ पर उनको ये वेज मिल रहे थे, तो वो काम डेफिनेटली नहीं करेंगे, ठीक है। तो इसकी वजह से भी क्या हुआ, जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है यहाँ पर इसके ऊपर काफ़ी हद तक प्रेशर पड़ता हुआ ये नज़र आया है, इसके बारे में देखना है। अब क्या हुआ, हम बात करते हैं ग्रोथ के बारे में। ये तो हमने डिस्कस किया इंडियन इकॉनमी कैसी चल रही है आज के टाइम पर, ठीक है। ये आज के टाइम पर के शेप्ड रिकवरी चल रही है, इंडस्ट्रीज आप देख पाओगे बिल्कुल बेकार है, टैक्सेशन का क्या इंपैक्ट है ये हमने समझा, जॉब्स को लेकर क्या सिचुएशन है ये हम लोगों ने समझी है। अब बात करें ग्रोथ को लेकर तो भारत के अंदर हम लोगों ने ये देखा है कि यहाँ पर देखो पाओगे जैसे मतलब कि जो ग्रोथ है उसके ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं किया जा रहा है, लेकिन इसको कंपेयर करें दूसरी कंट्री से, मान लो यूएस से कंपेयर करें या यूरोपियन इकॉनमी से कंपेयर करें, तो अमेरिका या यूरोपियन यूनियन ये क्या काम करते हैं, ये यहाँ पर फोकस करते हैं अनएम्प्लॉयमेंट पीपल के ऊपर, ठीक है। मतलब कि जो एक तरीके से जिनकी हालत काफ़ी बुरी है, पुअर पीपल है, इनके ऊपर ज़्यादा फोकस करते हैं, इनको इनके लिए सोशल वेलफेयर स्कीम चलाते हैं, इनको पैसा प्रोवाइड करवाते हैं। और एक इकोनॉमिस्ट है हमारे जॉन मैनेट कीन्स, ठीक है, कीन्स की एक थ्योरी है और वो थ्योरी क्या है, वो बोलते हैं मनी मल्टीप्लाई मनी मल्टीप्लायर को लेकर। इनका कहना यह है कि हम लोग को क्या करना चाहिए, हम लोग को प्रायोरिटाइज करना चाहिए उन लोगों को जो कि स्पेंड कर सके, जो कि खर्च कर सकें। और खर्च कौन करेगा, लोअर मिडिल क्लास वाले लोग, आम आदमी लोग, जो वर्कर्स हैं वो खर्च करेंगे, उनके पास पैसा आएगा, खर्च करेंगे, खाएंगे, कमाएंगे, खाएंगे। लेकिन होगा क्या, जब आप अमीर के ऊपर खर्च करोगे, अमीर को पैसा दोगे, तो उसके बाद पहले से ही काफ़ी प्रोपेंसिटी है वो सेव करके रख सकता है, ठीक है। तो क्या होगा, जो पैसा आपने अमीर के लिए लगाया है ना, वो और सेव ही कर लेगा। ये कीन्स की थ्योरी है।
तो यहाँ पर ये बोलते हैं कि आपको फोकस करना पड़ेगा गरीब लोगों के ऊपर, आपको उनके ऊपर पैसा स्पेंड करना होगा, उनके ऊपर खर्चना होगा, उनको पैसा प्रोवाइड कराना होगा, उनके लिए वेलफेयर स्कीम्स को और बढ़ाना पड़ेगा ताकि वो लोग यहाँ पर इकॉनमी के अंदर पैसा खर्चे और इकॉनमी थोड़ी सी ग्रो होती हुई नजर आई, जो कि आज के टाइम पर यूएस और यूरोपियन यूनियन कंट्रीज करती हुई नजर आ रही हैं। उसके बाद यहाँ पर अगर बात करें इन्वेस्टमेंट की, देखो इन्वेस्टमेंट का मामला इंडिया के अंदर काफ़ी हद तक लोगों को समझ में नहीं आता है। इंडिया के अंदर जो लोग इन्वेस्ट करते हैं, पता है इक्विटीज़ के अंदर, जो शेयर्स के अंदर, स्टॉक मार्केट में पाँच परसेंट से भी लोग, पाँच परसेंट से भी कम लोग यहाँ पर इन्वेस्टमेंट को जानते हैं और इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो अपने आप में यहाँ पर आप कह सकते हो कि ये भी एक बहुत बड़ा कंसर्न वाली बात है। और जो बहुत कम लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उन्हीं को रिकवरी मिल रही है, ठीक है, उन्हीं को मतलब एक तरीके से पैसा रिकवर हो रहा है। देखो होता क्या है, मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। देखो इन्वेस्टमेंट के मामले में बताता हूँ, इन्वेस्टमेंट में काफ़ी तक इंटरेस्ट मेरा रहता है, काफ़ी किया भी है। अगर हम बात करें इन्वेस्टमेंट की तो होता क्या है, देखो आज के टाइम पर स्टॉक मार्केट काफ़ी क्रैश चल रहा है। जैसे यहाँ पर दो दिन में हमने देखा स्टॉक मार्केट की काफ़ी बुरी हालत है, मतलब क्रैश चल रहा है बिल्कुल मार्केट। तो अभी क्या है, इसके डर के मारे बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जिनके पास पैसा नहीं भी है वो लोग क्या करते हैं, अब पैसा इस मार्केट से निकाल लेंगे तुरंत ही। अब पैसा देखो, अब यहाँ पे क्या है, मार्केट डाउन जा रहा है, अब लोग डर के मारे पैसा और निकाल लें, निकाल लें, निकाल रहे हैं। अब निकालने निकालते की वजह से क्या हो रहा है, मार्केट और ज़्यादा डाउन जाता रहा है, डाउन जा रहा है। और हमने देखा कल परसों बहुत बुरा हाल रहा है स्टॉक मार्केट का। अब क्या हुआ, जब मार्केट डाउन हुआ तो इसी बीच में आप देख पाओगे जो गरीब व्यक्ति या फिर लो मिडिल पीपल है जिन्होंने भी यहाँ पर पैसा निकाला है, अब अपने आप में गलती करी है, लेकिन वहीं पर आप देख पाओगे जो एक अमीर व्यक्ति है उसके लिए प्लस पॉइंट है, मार्केट डाउन गया, मार्केट डाउन में ही वो ज़्यादा पैसा डालता है। मार्केट जैसे ही डाउन हुआ उसने ज़्यादा पैसा डाला है, क्योंकि मार्केट आज नहीं तो कल ग्रो होना ही होना है, ठीक है। बाकी जो उसका खर्चा वो तो चल ही रहा है, लेकिन वो ज़्यादा से ज़्यादा पैसा मार्केट डाउन के अंदर डालते हैं। लेकिन यहाँ पर एक, एक हम लोग की मेंटेलिटी ये देखने को मिलती है, डाउन मार्केट में पैसा निकाल लिया जाता है, ठीक है, डर के मारे कि यहाँ पैसा डूब ना जाए। तो इस प्रकार की चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती हैं। तो आप देख पाओगे, लेकिन बहुत सारे जो मिडिल क्लास के लोग हैं तो जानते ही नहीं है इन्वेस्टमेंट, उनको पता ही नहीं कि यहाँ पर कि यहाँ इन्वेस्टमेंट कैसे की जाती है, ठीक है। और पहली बात, यहाँ पर काफ़ी तक प्रॉब्लम से जूझ भी रहे हैं बेचारे, अपना घर का खर्चा ही बहुत मुश्किल से निकल रहा है, तो इन्वेस्टमेंट कहाँ से करेंगे। तो इस प्रकार की चीज़ें आज के टाइम पर हमारी इकॉनमी के अंदर देखने को मिल रही है। तो इन लोगों के ऊपर थोड़ा सा हमें ज़्यादा फोकस करना होगा। क्या करना होगा, वेलफेयर स्कीम्स को लेकर आना होगा। जो मिडिल क्लास के लोग हैं उनको थोड़ा सा हमें ऊपर उठाना पड़ेगा, जैसा आज के टाइम पर यूएस और यूरोपियन यूनियन कंट्रीज कर रही हैं। गवर्नमेंट को क्या करना होगा, डायरेक्ट टैक्स को बढ़ाना होगा as compare to the indirect tax. जो इनडायरेक्ट टैक्स है भाई उसके अंदर छूट दो, क्योंकि इनडायरेक्ट टैक्स हर कोई पे कर रहा है, हर कोई पे करेगा ही करेगा, जो भी आप इनडायरेक्ट टैक्स रखोगे। डायरेक्ट टैक्स जो अमीर है, अमीर पे थोड़ा ज़्यादा चार्ज लगाओ, ज़्यादा टैक्स लो अमीर से, ठीक है। और गरीब व्यक्ति पे ऑब्वियसली यहाँ पर थोड़ा सा कम टैक्स लगे तो ही ज़्यादा बेटर है। तो यहाँ पर अमीर से थोड़ा ज़्यादा टैक्स लिया जाए वो बेटर रहेगा। तो यहाँ पर ये बोला गया कि सरकार को डायरेक्ट टैक्स को थोड़ा बढ़ा देना चाहिए एंड डायरेक्ट टैक्स को कम कर देना चाहिए। आई होप आपको ये आर्टिकल अच्छे से क्लियर हो चुका है। इकॉनमी का बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल था। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे चर्चा की गई है a food crisis of the government's own making, मतलब कि सरकार ने, श्रीलंका की सरकार ने अपने पैर पर खुद कुल्हाड़ी मारी है। क्यों? चाहते थे ये कि इनके यहाँ पर जो एग्रीकल्चर हो, यानी इनकी जो फसलें हो गई हैं वो ऑर्गेनिक हो, मतलब बिल्कुल शुद्ध हो, कोई केमिकल का इस्तेमाल नहीं, कोई फर्टिलाइज़र का, केमिकल फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल नहीं, बिल्कुल शुद्ध तरीके से फार्मिंग की जाए। बस इसी कोशिश में लगे रहे, इसी कोशिश में फूड क्राइसिस आ गया कंट्री के अंदर, क्योंकि ऐसा तो है ही नहीं कहीं पर भी। पूरे दुनिया में यहाँ पर वन पॉइंट कुछ लगभग परसेंट एरियाज देखने को मिलेगा जहाँ पर ऑर्गेनिक फार्मिंग होती है। ऑर्गेनिक फार्मिंग पॉसिबल ही नहीं पाए, हो पाएगी आज के टाइम पर, ये हम लोग देख पाते हैं। ऐसा ऑथर यहाँ पर चीज़ें मेंशन करते हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ कि श्रीलंका के अंदर जो क्रॉप प्रोडक्शन है ये हो चुका है कम, क्योंकि श्रीलंका ने फोकस किया कि हम लोगों को चाहिए हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर, जो कि इनको मिल तो पाया नहीं, ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर तो नहीं मिला, कंसर्न और पैदा हो चुके हैं, ठीक है, दिक्कतें और ज़्यादा निकल कर आ चुकी हैं। अब दिक्कतें क्या क्या है मैं आप लोग को समझाता हूँ। मई का महीना था, इसी साल का मई का महीना, श्रीलंका के जो प्रेसिडेंट है गोतबया राजपक्सा, इन्होंने ऑर्डर दिया कि अब श्रीलंका के अंदर जो केमिकल फर्टिलाइज़र होता है इसको इंपोर्ट नहीं किया जाएगा, कोई केमिकल फर्टिलाइज़र नहीं आएगा। अब श्रीलंका के अंदर सिर्फ और सिर्फ ऑर्गेनिक फार्मिंग होगी, अब किसी केमिकल का इस्तेमाल नहीं होगा, बिल्कुल नेचुरल फार्मिंग देखने को मिलेगी। टाइम चलता रहा, टलता रहा, क्रॉपिंग सीजन आया, अब क्या हुआ, फसल को ग्रो करना चालू किया, मई से लेकर अगस्त तक का टाइम आया। अब क्या हुआ, चीज़ें स्टार्ट हो चुकी थी। फार्मर्स यहाँ पर एक तरीके से जो एक, एक तरीके से जो एग्रो केमिकल्स थे इनका जो भी मार्केट में अवेलेबल था उसका यूज़ कर चुके थे, जितना भी एग्रो केमिकल्स था, जितना भी केमिकल था उसका इस्तेमाल हो चुका था। अब कोई भी केमिकल मार्केट के अंदर नहीं आ रहा था। अब क्या हुआ, गवर्नमेंट ने बोला बिल्कुल आपके बिना केमिकल के फार्मिंग होगी, एक ऑर्गेनिक फार्मिंग होगी। लेकिन यहाँ पर ये बिल्कुल अनक्लियर था, सरकार की जो प्लानिंग थी वो बिल्कुल अनक्लियर थी कि इससे क्या हो सकता है, क्यों मतलब इनको ना अच्छे से डिसीजन ही नहीं लिया, अच्छे से इनके पास एडवाइस ही नहीं आई जिसकी भी एडवाइस आई थी कि क्या करना चाहिए, क्या पॉसिबल है ऑर्गेनिक फार्मिंग, इनको ये चीज़ें देखनी चाहिए, इसके ऊपर स्टडीज़ को रीड करना चाहिए था। अगर बात करें हुआ क्या, तो श्रीलंका सरकार ने यहाँ पर एक, एक तरीके से पॉलिसी डिसीजन उठाया। इन्होंने बोला ना ही जो सॉलिड साइंटिफिक एक तरीके से इन्फॉर्मेशन, ना रहा क्लियर एक्शन प्लान, इनके पास ना ही कोई इन्फॉर्मेशन रही ना कोई एक्शन प्लान रहा जिसके बेसिस पर ये चलते। तो इन्होंने क्या करा, आगे चलते रहे, आगे चलते रहे। इन्होंने बोला नहीं बिल्कुल ऑर्गेनिक फार्मिंग चलेगी कंट्री के अंदर, ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर चलेगा, ये क्या होगा हमारे एनवायरनमेंट के लिए सेफ रहेगा, ह्यूमन बींग्स के लिए सेफ रहेगा, ये लगातार ये बातों को बोलते रहे, ठीक है। फिर क्या हुआ, अब यहाँ पे क्या हुआ, सरकार आप कह सकते हो इस चीज़ के अंदर बिलीव करने लगी, लेकिन हो क्या रहा है, सरकार यहाँ पर मान रही थी कि कोई भी नुकसान नहीं होगा, अब जो भी नुकसान होगा किसान भाई होगा, तो क्या होगा, यहाँ पर जो सरकार है श्रीलंका की वो कंपनसेट कर देगी उन फार्मर्स को, उन फार्मर्स को थोड़ा कंपनसेशन दे दिया जाएगा और चीज़ें सुधर जाएंगी। लेकिन यहाँ पर क्या करना होगा, ऑर्गेनिक फार्मिंग ही आपको करनी होगी। लेकिन इन्हें ये नहीं पता कि दुनिया भर में सिर्फ और सिर्फ 1.5% फार्म लैंड है जहाँ पर ऑर्गेनिक फार्मिंग होती है, मतलब पूरे दुनिया भर में इतने फार्म लैंड है जहाँ पर ऑर्गेनिक फार्मिंग होती है। तो कैसे आप लोग इन चीज़ों को पॉसिबल बना रहे हो, ये सबसे पहली बात आपको चीज़ें देखनी चाहिए थी।
लेकिन अनसरप्राइजिंगली अगर बात करें, क्या हुआ, एक महा सीज़न आता है, ये स्टार्ट होता है अक्टूबर से। अब क्या होता है, कंट्री के अंदर क्या होता है, आप कह सकते हो जो फर्टिलाइजर्स होता है उसकी पड़ जाती है शॉर्टेज। अब खाद वगैरह है नहीं, ठीक है। अब क्या हुआ, खाद वगैरह की ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं पड़ रही। अब क्या हो गया, जो मोस्ट क्रिटिकल न्यूट्रिएंट्स है प्लांट्स के लिए, जो खाद वगैरह है वो यहाँ पर नहीं मिल पा रहा है, जो नाइट्रोजन है वो यहाँ पर कंट्री के अंदर ख़त्म सा हो रहा है, नहीं मिल पा रहा है, ठीक है। अब क्या हुआ, लगभग 0.1 मिलियन टन जो नाइट्रोजन है उसकी ज़रूरत थी मेजर क्रॉप्स के लिए, पैडी के लिए या चाय की पत्ती के लिए, इनके लिए इतना नाइट्रोजन की आवश्यकता थी। देखो प्लांट्स के लिए नाइट्रोजन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। लेकिन क्या हुआ, अब यहाँ पर कंट्री के अंदर प्रोडक्शन ही बंद हो चुकी थी। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, इनके पास नाइट्रोजन की भी कमी पड़ गई, फर्टिलाइजर्स अच्छे से है नहीं, ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर की रिक्वायरमेंट तो है लेकिन ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर काफ़ी तेज़ी से कम, मतलब काफ़ी कम तेज़ी से ग्रो हो रहा है, ठीक है। ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर को पाँच महीने में नहीं बनाया जा सकता, पहली बात तो यह है, और पाँच महीने में बनाया भी नहीं गया। तो क्या हुआ, सरकार ने एक अटैम्प्ट रखा कि हम लोग क्या करेंगे, ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर को खरीदेंगे दूसरी कंट्री से, दूसरी कंट्री से ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर को ले लेंगे। आप पहुंच गए श्रीलंका की कंपनी, सॉरी चाइनीज़ कंपनी के पास। चाइना से बोला, चाइना की एक फर्टिलाइज़र कंपनी थी कि भाई यहाँ पर आप हमारे लिए कुछ ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र बना दो जल्दी से, क्योंकि हमारे कंट्री के अंदर अब अकाल पड़ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर क्या हुआ है, हम लोग ऑर्गेनिक फार्मिंग की तरफ बढ़ रहे थे, चीज़ें सही से सॉल्व हुई नहीं है और यहाँ पर अब पेड़ों को नाइट्रोजन नहीं मिल पा रहा है। तो यहाँ पर चाइनीज़ फर्म ने इनको सैंपल बना के दिया, सैंपल बेकार निकला, मतलब कि वो एक तरीके से उसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा बेकार निकली और वो क्वालिटी पास नहीं हो पाई, तो मामला वहाँ पर गड़बड़ा गया। अब श्रीलंका के अंदर खतरा ज़्यादा पैदा हो गया, फार्मर्स निकल कर आ गए, फार्मर्स गुस्सा हो गए कि भाई कोई फर्टिलाइज़र नहीं, कोई खाद नहीं है, कैसे कल्टीवेशन करें, कैसे हम लोग क्रॉप्स को उगाएं। अब प्रोटेस्ट चलने लगा कि भाई यहाँ पर फर्टिलाइज़र चाहिए वरना तो फसलें नहीं उगलेंगी, फसलें नहीं उगेंगी तो यहाँ पर किसान भाई क्या खाएंगे, ठीक है, उनके पास पैसा जनरेट कैसा होगा, सरकारी कह रही है कंपनसेशन देंगे, अरे कंपनसेशन दोगे तो देश क्या खाएगा, फूड क्राइसिस अगर क्रिएट हो जाएगा वहाँ पर तो, तो क्या हो गया। अब उसके बाद क्या हुआ, जो सरकार, सरकार है वहाँ की, इन्होंने बोला कि चलो आप इंडिया के पास चलते हैं। अब क्या हुआ, इंडिया की जो इफ्को कंपनी है, ठीक है, Indian farmer fertiliser corporative limited, इसके पास गए और इंडिया से यहाँ पर इन्होंने बोला कि हम लोगों को एक तरीके से आप कुछ नैनो फर्टिलाइज़र प्रोवाइड करवा दो। नैनो एन फर्टिलाइज़र क्या है, नैनो एन फर्टिलाइज़र एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है भारत का। यहाँ पर क्या है, इसके अंदर नाइट्रोजन की मात्रा होती है लेकिन बहुत कम होती है। अब क्या हुआ, ये हंड्रेड परसेंट एफिशिएंट ऐसा बोला गया। अब श्रीलंका ने इसको ऑर्डर दे दिया कि भाई जल्दी से मंगा दो। अब क्या हुआ, भारत ने यहाँ पर क्या करा, इसको बेचा, मतलब इसको एक तरीके से हमने एक्सपोर्ट भी किया। तो हमने क्या करा, श्रीलंका की सरकार ने ऑर्डर कर दिया लगभग 3.1 मिलियन लीटर तक का नैनो यूरिया हमें चाहिए, और पता है जिसमें सिर्फ और सिर्फ 4% नाइट्रोजन की मात्रा आपको देखने को मिलेगी। और इससे क्या हुआ, श्रीलंका ने लिया, श्रीलंका के पास पहुंचा, फार्मर को एडवाइस दी गई भाई जल्दी से इसको स्प्रे कर दो और चीज़ें थोड़ा सा सुधर जाएंगी। लेकिन साइंटिस्ट यहाँ पर ये चीज़ें देखते हैं कि यहाँ पर आप कह सकते हो कि कुछ सप्ताह पहली बात तो लगेगा इसके अंदर, लेकिन क्या हुआ, यहाँ पर जो चीज़ें हैं वो लिमिटेड वे में होंगी। जैसा मैंने आपको बताया, कि अगर आपने 2.5 लीटर नाइट्रोजन छोड़ा है, सॉरी 2.5 लीटर आपने नैनो यूरिया छोड़ा है, तो इसके अंदर कितना मिल रहा है, 100 ग्राम नाइट्रोजन मिल रहा है। और पता रिक्वायरमेंट कितनी है, रिक्वायरमेंट है 50 किलोग्राम की नाइट्रोजन की, मतलब 50 किलोग्राम चाहिए आपको नाइट्रोजन, और आपको आप 100 ग्राम उसके अंदर डाल रहे हो तो उससे क्या बेनिफिट निकल कर आएगा, ठीक है। तो इससे यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा, एक बहुत बड़ा कंसर्न अब स्टार्ट होता है। अब क्या होता है, अब यहाँ से भी कोई सोल्यूशन निकला नहीं है। अब यहाँ पर प्रॉब्लम और तेज़ी से बढ़ जाती है, जो खाद वगैरह यहाँ पर बन नहीं रहा है, ऑर्गेनिक खाद को ये बढ़ा नहीं सकते हैं। और क्या हुआ, अब यहाँ पर प्रॉब्लम बननी स्टार्ट हो गई। प्रॉब्लम ये बननी स्टार्ट हुई, जो क्रॉप्स जो फसल है वो लगातार कम होनी स्टार्ट हो गई, ठीक है। जो लगभग मंथ वाइज अगर हम देखें तो जो फार्मिंग है यहाँ लगभग 25 से 40 परसेंट तक यहाँ पर आप देख सकते हो कल्टीवेशन कम होता हुआ नजर आया, और आज के टाइम पर क्राइसिस वहाँ पर क्रिएट हो चुके हैं। तो यहाँ पर जो एक तरीके से श्रीलंका ने अब वापस से स्टेप उठाया कि नहीं अब यार हमें एग्रोकेमिकल चाहिए। तो अब यहाँ पर क्या है, अब ये एग्रोकेमिकल के लिए थोड़ा बहुत जो मात्रा में एग्रोकेमिकल्स है उसको मंगा रहे हैं आज के टाइम पर। अब दूसरी जगह से एग्रोकेमिकल्स मंगा रहे हैं और इसकी ज़रूरत भी है। अब आप कहते आप कह सकते हो कि जो श्रीलंका का यहाँ पर क्रॉपिंग पैटर्न है वो किस प्रकार चल रहा है। इनका जो इतना बुरा हाल हुआ जैसे कोई साइक्लोन आ गया हो, जो साइक्लोन आता है ना जो कि पूरे के पूरे खेत को बर्बाद कर देता है, उसी प्रकार से यहाँ पर चीज़ें देखने को मिली हैं। और उसी प्रकार से आप कह सकते हो ऐसा लगा कि जैसे साइक्लोन ने चीज़ें बर्बाद कर दी हों, इस प्रकार से यहाँ पर क्राइसिस क्रिएट हुए हैं। चौबीस नवंबर की बात है, श्रीलंका ने अनाउंस किया कि अब यहाँ पर ये बैन को हटाएंगे और केमिकल फर्टिलाइज़र को खरीदेंगे, ठीक है। अब केमिकल फर्टिलाइज़र को इंपोर्ट किया जाएगा। तो भाई देखो नुकसान तो अलग हुआ, और पहले जो केमिकल फर्टिलाइज़र था इनके कंट्री के अंदर वो भी यहाँ पर डैमेज हुआ। अब उसके बाद जैसे क्या हो रहा है, फूड क्राइसिस क्रिएट हुए हैं और अब वापस से श्रीलंका अपने पैटर्न पर आ चुका है। तो आप देख पाओगे ये चीज़ें क्रिएट होती हुई नजर आई हैं, ठीक है। ये ज़री सी लापरवाही और ज़रा सा यहाँ पर आप कह सकते हो इनकी जो एक तरीके से स्टडीज़ थी उसके अंदर काफ़ी कमी रह गई। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है पोक्सो के बारे में। आपको मालूम होगा कल मैंने आप लोगों को बताया था कि इलाहाबाद, मैं आपको डायरेक्टली वो बताता हूँ आर्टिकल के बारे में, ठीक है। जो भी चीज़ें डायरेक्टली हम कवर करेंगे और इस video को ख़त्म करेंगे। आ, हमने कल आर्टिकल कवर किया था जो इलाहाबाद हाई कोर्ट है, इसने भी क्या करा, पोक्सो एक्ट के अंदर एक तरीके से जो सेंटेंस है उसको रिड्यूस किया। मतलब क्या, एक केस देखने को मिला था, एक केस हुआ था जहाँ पर क्या हुआ, एक ओरल सेक्स किया गया एक व्यक्ति के थ्रू। एक आदमी था जिसने यहाँ पर एक बच्चा था, एक दस साल का लड़का है, उसके साथ यहाँ पर एक उसको सेक्सुअली असॉल्ट किया, ओरल सेक्स किया। अब यहाँ पर बोला गया, जब ये केस पहुंचा पोक्सो के अंदर, ठीक है, मतलब पोक्सो एक्ट के अंदर इस केस को दर्ज करवाया गया। पोक्सो का मतलब है protection of children from sexual offences, ठीक है, मतलब बच्चों को बचाना सेक्सुअल ऑफेंसेस है। यहाँ पर 18 साल से कम उम्र वाले बच्चों को बचाया जाता है, मतलब उनको सेक्सुअल ऑफेंस के अगेंस्ट में प्रोटेक्शन मिलती है। इस एक्ट को 2012 में लाया गया था और ये इसके इस एक्ट के अंदर जो भी केस होता है उसके एक साल के अंदर सुनवाई की जाती है, ये आप लोग को पता होगा। अब क्या हुआ, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने इस केस को, इस केस के अंदर पहले तो क्या हुआ, जब उस व्यक्ति को चार्ज किया गया तो उस व्यक्ति को 10 साल की सज़ा दी गई। अब जब ये केस पहुंचा हाई कोर्ट के अंदर, इलाहाबाद हाई कोर्ट के पास यहाँ पर पहुंचा, तो इन्होंने यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें अच्छे से देखी और इन्होंने बोला इसके अंदर सज़ा को कम किया जाएगा। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने बोला कि जो ये सेंटेंस है इसको हम लोग 10 साल नहीं 7 साल का करेंगे, 7 साल की यहाँ पे सज़ा दी जाएगी, 10 साल की नहीं दी जाएगी। ऐसा क्यों?
इन्होंने बोला यहाँ पर कोई ज़्यादा मतलब आ, मतलब आप कह सकते हो कि एक ज़्यादा एजॉल्टेड नहीं था, यहाँ पर ज़्यादा एजॉल्ट नहीं था, ज़्यादा यहाँ पर एक तरीके से कंडीशन बेकार नहीं हुई थी, ज़्यादा यहाँ पर बुरी हालत नहीं हुई थी। तो ये यहाँ पर इलाहाबाद हाईकोर्ट का कहना है। तो आप कह सकते हो कि ये जो ऑथर यहाँ पर लिखता है एडिटोरियल के अंदर कि जो इलाहाबाद का पूरा का पूरा स्टेप है हाईकोर्ट का, ये बहुत गलत स्टेप है, ठीक है। इन्होंने यहाँ पर इग्नोर कर दिया कुछ प्रोविजंस को। देखो यहाँ पर आपने बोल दिया कि ज़्यादा यहाँ पर कंडीशन बेकार नहीं हुई है, लेकिन आप क्या कंडीशन बेकार होने का इंतजार देखोगे? लेकिन ये यहाँ पर जो इस आर्टिकल के अंदर जो पूरा का पूरा स्टेप उठाया गया है इलाहाबाद हाईकोर्ट के थ्रू, उसको एक तरीके से नकारा गया है कि आप देख पाओगे इलाहाबाद हाईकोर्ट ने यहाँ पर एक छोटी सी गलती करी है, ऐसा इस एडिटोरियल के अंदर मेंशन किया गया, ठीक है। और बाकी जो केस था मैंने आप लोगों को बता दिया, केस क्या है, पोक्सो एक्ट क्या है, पोक्सो एक्ट के बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया। केस के बारे में थोड़ी सी डिटेलिंग दी गई है, क्या क्या नाम है, किस किस का क्या क्या नाम है, उस व्यक्ति का क्या नाम है, तो ये आपके लिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ओके। तो यहाँ पर इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।